आज पढ़ेंगे घनमूल, घन तथा घनमूल। एक से पचास तक का घन है, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, समझ लीजिए, उसके बाद हम आगे बढ़ें। दिख रहा सभी को बढ़िया से? हम्म, पक्का दिख रहा है? देखो घन का मतलब होता क्या है, थोड़ा सा मैं समझा भी देता हूं, बाकी आगे बढ़ते हैं। जैसे तीन का घन है तो ये सत्ताईस कैसे आया पता है तुम्हें? देखो भाई ये ऐसे आता है, तीन का घन सत्ताईस ऐसे आता है। देखो यहाँ पे तीन का घन मतलब कि तीन को हम ऐसे तीन बार गुणा करेंगे तो तीन तरीका ये नौ और ये तीन, यानी फाइनल में ट्वेंटी सेवन आता है। इसी तरीके से आप और सबको समझ लेंगे। जैसे मान लो कि मैंने आठ को लेना चाहा तो आठ का घन मतलब आठ का तीन बार मल्टीपल एफ ए, एट एट जा सिक्सटी फोर, और सिक्सटी फोर को अगर एट में आप करोगे तो कितना होगा पाँच सौ बारह। देखो यहाँ कहीं है ये, कोई दिक्कत कोई परेशानी कोई तकलीफ नहीं ना, ये चीज समझ गए? नीतीश बाबू नंबर पे संपर्क करो, नीचे चल रहा है। Silent by Deepak, don't copy paste. Rohit Vishwakarma ji, Rohit comment moderator हमारे आए हो आप? एक बार हाँ बोलिए अगर आप आए हैं तो। यस, कोई कॉपी पेस्ट नहीं करेगा, लेकिन किसी को कोई ब्लॉक भी नहीं करेगा। चलो आइए, क्या पढ़ेंगे? घन तथा घनमूल। घन तथा घनमूल। चलो मेरे भाई ये बताओ मुझे सभी ईमानदारी के साथ कि आप लोग घन जानते हो? लोहार का घन नहीं, ये हम लोग का घन जो यहाँ हो रहा है। बात को बुरा ना मानना। देखो घन वाला मैटर मैंने आपको दिखा दिया, एक बार मैं फिर से थोड़ा बेसिक चलूंगा। संख्या, घन, घनमूल। देखिए हम सिखाएंगे यहां पर आपको, ठीक है? हम ये नहीं कहेंगे कि इतना बड़ा हो गया गधा नहीं तो सीखा ना है अभी तक, इतना नहीं। हम बिल्कुल जीरो से सिखाते हैं। हम जानते हैं कि आपको नहीं आता है। नहीं, आप देखोगे कोई भी अगर एक बड़ा इंस्टीट्यूट है जिसमें पाँच आठ लाख बच्चे जुड़े हैं तो ये थोड़ा सब पढ़ाता है छोटा मोटा चीज। वो कहता है ससुरा वहीं तक तो ये ना सीखा, क्या होई तो है फिर कुछ ना होई। ऐसा बात नहीं है, जब जागो तभी सवेरा है। चलो नंबर, जैसे एक छोटा सा नंबर लीजिए अगर आप दो, वन तो कोनो मतलब नहीं होता, वही सब आ जाता फिर से। इसका अगर घन करेंगे साथी मेरे तो ये होगा टू का एफ ए तीन घात। इसका मतलब ये होता है कि तीन घात है तो इसको तीन बार आपस में गुणा करेंगे, ठीक है। यानी फाइनल में इसका अगर हम मल्टीपल कर लेंगे तो ये आठ आएगा। कितना आएगा? आठ। इतना भी गंदा लिखने की कोई जरूरत नहीं है। इनको हम इधर ले सकते हैं, हमारे पास जगह है पर्याप्त। ए रुकना, साइड में खिसक गया ना ये। आइए, जिनको जीरो से सीखना है ये क्लास सिर्फ उन्हीं के लिए है, बाकी लोगों के लिए नहीं है। अब आठ का क्या करेंगे? घनमूल एफ ए, ठीक है। घनमूल कैसे करते हैं सब बता रहा हूं, बेस, बेसिक बेसिक प्यार से समझो। देखो भैया, जो यहाँ पे ये आपने तीन बार घात लिखा था ना, हम्म, दो का तीन बार ना, वही चीज इसके अंदर में आएगा यहां पर, क्योंकि टू को हमने थ्री टाइम मल्टीपल किया था तो आठ आया था। घनमूल में तीन तीन का जोड़ा बनाते हैं। क्या करते हैं? तीन तीन का जोड़ा बनाते हैं। आपने अब तक जोड़ियां दो दो की बनती हैं सुना होगा, लेकिन इस कलयुग में तीन तीन की भी बनने लगी हैं। कौन कौन पता है? पति पत्नी और वो, वो मतलब एक्स्ट्रा अफेयर, समझ रहे हो? आपको याद करने के लिए बताया, बाकी उसका कोई मतलब नहीं यहाँ पे। चलो ठीक है, समझ में आ गया। तो घनमूल में कितने कितने का जोड़ा? तीन तीन का, ठीक है। तो ये हो गया घनमूल, मतलब आठ का घनमूल कितना? दो। अब चलो आगे देखो, यहाँ पे समझो भैया, ये हो गया तीन संख्या ले लीजिए जैसे यहां पर। हाँ एक चीज आपको और समझना है, अगर इन्हें आप प्यार से देखो और इन्हें देखो तो दोनों सेम है कि नहीं? यानी हमने शुरू जहां से किया और खत्म जहां पे किया सेम हुआ कि नहीं? यही मैं आपको अंतर सिखाना चाहता था मेरे प्यारे साथियों, कि जो नंबर होती है उसका घन करने के बाद एक ऐसी संख्या आ जाती है जो बड़ी से होती है, और फिर उसका जब घन मूल निकालते हैं, यहाँ पे जैसे नाम में छिपा है घन धन मूल, ठीक है, तो जो घन आपने करके संख्या प्राप्त किया है उसका मूल संख्या मिल जाती है, रूट मिल जाता है, यानी उसकी जड़ मिल जाती है, वो जहां से उत्पन्न हुई रहती है। जैसे संख्या आठ है तो ये क्या है? किसी का घन है, तो किस संख्या का घन है इसका घनमूल निकालेंगे तो वो संख्या मिल जाएगी। जैसे ये आठ का घन है तो मैंने क्या किया, उसका घनमूल निकाला तो दो आ गया, दो क्या है? आठ का मूल है, ठीक है।
PVR Study सपोर्ट आप नंबर भी कमेंट किया करिए, ठीक है? सिर्फ नंबर पे संपर्क करिए मत बोलिए, नंबर भी लिखिए कमेंट में आप। तो ये छोटी सी बात थी एक, और आगे बढ़ें, ठीक है। आइए देखिए और आगे संख्या मान लीजिए मैंने ले लिया तीन। अब साथ ही मेरे तीन का आप घन करोगे तो कितना होगा, तीन का तीन बार गुणा, यानी फाइनल में कितना आएगा सत्ताईस, कितना ट्वेंटी सेवन। अब आप इसका क्या करोगे, अब ट्वेंटी सेवन का आप क्या करोगे, इसका ट्वेंटी सेवन का करोगे घनमूल, ठीक है, जैसे अभी मैंने बताया, इसका भी जोड़ा बनाओगे वैसे ही, तीन गुणा तीन गुणा तीन, इसके भी तीन तीन के पेयर बनेंगे, फाइनल में एक तीन आएगा। किसी को कोई परेशानी नहीं ना, अभी तो स्टार्टिंग है, अब थोड़ा और आसानी होगी आगे पेज में। आओ देखें, मान लो कि हमने क्वेश्चन लिखा, क्वेश्चन नंबर इसको वन मानते हैं, चलो बहुत छोटा सा क्वेश्चन है। हम कहें कि चौसठ का घनमूल क्या होगा। अधिकांश लोगों को आता है, फिर भी इसे देखेंगे क्योंकि उन्हें ganit सीखना है। कितने लोग बता लेंगे? बहुत अच्छा। आ, काफी बच्चों को मालूम है, काफी लोगों को नहीं मालूम है। जिनको नहीं मालूम है हम उन्हीं के लिए आए हैं। चलो देखो, सबसे पहले इनका क्या करते हैं, अभाज्य गुणनखंड। एक सम संख्या है, एक भाज्य संख्या है, तो ये दो से कंप्लीटली डिवाइड होगी। आप दो से जब भाग करोगे 64 को, क्या करोगे, दो से 64 को जब भाग करोगे मेरे साथी तो कितना आएगा, बत्तीस आएगा भागफल। बत्तीस को जब आप दो से डिवाइड करोगे तो कितना आएगा, बत्तीस को जब आप दो से डिवाइड करोगे तो आएगा आपका क्या आएगा यार, रुक जा, सोलह आएगा। सोलह को दो से डिवाइड करोगे आठ आएगा। आठ का दो से जब भाग करोगे चार आएगा। चार को दो से भाग दो आएगा। दो को दो से भाग करोगे एक आएगा। ये क्या है, आठ के अभाज्य गुणनखंड, प्राइम फैक्टर है मिस्टर एंड मिसेज। कितनी बार आया भैया, गिना एक दाएं, छह बार आया ना भैया। हम्म, इनके क्या कर बस भाई, अब लोग अब पेयर बनाऊबा, पेयर जोड़ा, जोड़ा बनना बहुत जरूरी इनका, तभी घनमूल आएगा। तो जोड़ा इनके दो ठी बना है, एक जोड़ा से एक दो बाहर, दूसर के जोड़ा से दूसर का दो, फाइनल आएगा आपका फोर। कितना फोर?
मोनिका समझ में आ रहा है? सुमन कुमार सत्या, प्रियंका भरद्वाज, शीला कुशवाहा, गीता, अश्वनी, विजय, रूबी, राहुल, लक्ष्मी, अरमान, मनोज, प्रीतम सिंह, शोभित। ये है घनमूल। घनमूल का बिल्कुल बेसिक, यहीं से शुरू होती इनकी कहानी, इनकी स्टोरी यहीं से है। अगर आपको ganit सीखना है तो PVR Study आपके लिए एक वरदान साबित हो सकता है, बशर्ते आपको बिल्कुल दिल लगा के वो अच्छी वाली मोहब्बत maths से करनी है। अरे वही जिसमें नींद नहीं आती है, चैन नहीं आता है, है ना, और मैं खड़ा रहा जमी चलने लगी, तो आएगा math, जरूर आएगा, लेकिन उतनी वाली मोहब्बत हो जाएगी तब जब math पढ़ने लगो और नींद ना आए, है ना। यही तो अंतर है ये math में और उस वाली मोहब्बत में। इसमें जैसे किताब लेके बैठो नींद आ जाती है, और उसमें जब भी लग गए तो नींद भाग जाती है। क्यों ऐसा क्यों? सोचो और बताओ जो हमारे एक्सपर्ट लोग जुड़े हैं। देखिए कुछ संख्याएं हैं जो पूर्ण घन हैं और पूर्ण घन संख्याएं बहुत ही कम हैं, पूर्ण घन संख्याएं बहुत ही कम हैं। देखो यहाँ पे समझो कैसे, आ, हम बात कर रहे थे वन को छोड़ करके, क्योंकि वन जो है ये पूर्ण घन संख्या भी है, पूर्ण वर्ग संख्या भी है, ये सभी संख्याओं का अभाज्य गुणनखंड भी है, इसलिए इसकी कोई वैल्यू नहीं होती है जिंदगी में। जिसे आप ना कहते हैं वो हद से ज्यादा भाव देने लगोगे वो आपको रद्दी के भाव समझ लेगा। तो वही हाल है ये, ये सबको हद से ज्यादा भाव देता है, सभी के फैक्टर में आता है, इसलिए कहीं वन को नहीं लिखा जाता जल्दी से। मतलब कहीं गुणा में है या अभाज्य गुणनखंड में भी है तो उनको लोग इग्नोर कर देते हैं। तो ऐसे लोग जिंदगी में आपको इग्नोर कर देंगे अगर आप सबको भाव देने लगोगे, इसलिए थोड़ा भाव खाओ जिंदगी में। आओ देखो यहाँ पे, तो पचम पच्चीस का एक सौ पच्चीस, इसका घनमूल कैसे निकालेंगे जरा समझना यहाँ पे। आइए देखिए कैसे। इसका सबसे पहले अभाज्य गुणनखंड करेंगे। अभाज्य गुणनखंड में जरा ध्यान से देखिए इसको, ये सम संख्या नहीं है क्योंकि इसका लास्ट का अंक जीरो दो चार छह आठ नहीं है, तो ये दो से पूर्णतः विभाजित भी नहीं है क्योंकि दो का जो फुली डिविजिबिलिटी रूल होता है उसमें लास्ट का डिजिट जीरो दो चार छह आठ होना चाहिए। तो हम तीन पे चलेंगे। तीन का विभाज्यता नियम होता है अगर संख्या के अंकों का योगफल तीन से विभाजित होता है तो पूरी संख्या तीन से विभाजित होगी। इनके अंकों का योगफल आएगा दो एक तीन पांच आठ, आठ तीन से विभाजित नहीं है, सो तीन से भी ये नहीं होगा। चार के विभाज्यता नियम में आगे बढ़ोगे तो चार का विभाज्यता नियम लास्ट के दो अंक मिलकर चार से कटने चाहिए, इसमें ऐसा नहीं हो रहा है, सीधा पांच पे चलेंगे इतना बवाल करने के बाद।
अब आगे कुछ नहीं कहना है, पांच से भाग करोगे पच्चीस को तो पांच आएगा, ये हो गया खत्म। देखो मैंने अभी जो एग्जाम्पल बताया ना, ये एक्चुअली ऐसे करना चाहिए, वन भी यहाँ आएगा, ठीक है, लेकिन इसको लिखा नहीं जाता है, ऐसे होता है। ये पांच गुणा पांच गुणा पांच, इसका अभाज्य गुणनखंड वन भी है, लेकिन वन को इग्नोर कर देते हैं। मैंने कहा ना ये सबके में आता है, ये सबके में आता है, इसलिए किसी का नहीं हो पाता है, तो इसको छोड़ देते हैं वन को, इसका कोई मतलब नहीं, ऐसे ही इतना ही लिखते हैं। तीन तीन का जोड़ा बनता है और ये आ जाता है पांच। तो ये था बिल्कुल बेसिक वाला सिस्टम कि आप घनमूल कैसे निकालेंगे। इससे छोटा कोई नहीं पढ़ाता है, कि कोई पढ़ाता है बता दो मुझे, कोई पढ़ाता है? कोई इंस्टीट्यूट देखे हो ऐसा जहां पांच लाख दस लाख बच्चे जुड़े हों और वो ये घनमूल पढ़ाए? घोर बेइज्जती है इसमें, गर्लफ्रेंड छोड़ के भाग जाएगी गुरुजी की, कहेगी तुमको कुछ आवाज जात ना है सिखाओ। हम कहते हैं हमारी जाए तो जाए, लेकिन बहुत से लोग की इसकी वजह से चली जा रही उनकी तो रुक जाए, इसीलिए इसको सिखाते हैं। समझ रहे हो कि नहीं? बहुत बड़ा दुख है ये, जिनको ganit नहीं आती उनसे पूछो कितनी तकलीफ है उन्हें। इसीलिए हम बिल्कुल शुरू से पढ़ा रहे हैं, एकदम जीरो से। हमारी कोशिश है कि सबको आना चाहिए, सबको आना चाहिए। चलो भाई आगे, अब कुछ बड़ी बड़ी संख्याओं के भी घनमूल कर लेते हैं, थोड़ा सा आगे बढ़ाते हैं। मान लो मैंने ले लिया सत्ताईस चौवालीस, तीन नंबर है ना ये कि चार है, इसका घनमूल क्या होगा? आप सभी ईमानदारी के साथ क्या बता सकते हो ऑप्शन में? हम्म बताओ, ईमानदारी के साथ बताओ। इसका घनमूल कर लोगे, तेरह आएगा, बारह आएगा, चौदह आएगा, या डी वाला है इसका ग्यारह आएगा, बताओ क्या आएगा? गीता वर्मा, अश्वनी, सहाना खातून, बबलू राय, आरती सिंह, नेहा तिवारी, पूजा शुक्ला, राहुल शर्मा, अनवी, मेनका, साइलेंट बॉय दीपक, पार्वती शर्मा, प्रियंका भरद्वाज। बहुत से बच्चे जुड़े हैं, लेकिन मुझे शिकायत है आपसे कि आप सभी क्लास को लाइक नहीं कर रहे हैं। हम आपके लिए सब कुछ कर रहे हैं, आपको सिर्फ एक बटन टच करना है, उसको छूना है चुप्पे से, प्यार से, बस ऐसे। अब वो भी नहीं कर पा रहे हो तो मैं क्या करूं? चलो।
देखिए जिन्होंने इसको देखा प्यार पे, किसको देखा? इसको देखा, वो आंसर बता लेंगे, अभी फटाक दे बता लेंगे। इसको देखा था प्यार पे क्या तुमने? नहीं देखा था ना। अरे गधा गधा गोल देखो यहाँ, समझो ना। ए रुक जा ना रे दादा, आ, ये मिल गया ना, यही संख्या तो थी। बताओ, आपको घन याद होना चाहिए। अगर आपने 50 तक के घन याद कर लिए तो बहुत सारी संख्याओं के घनमूल आपको चुटकियों में पता चल जाएंगे। और अगर आप एक कॉम्पिटिटिव स्टूडेंट हैं तो आपके लिए सिर्फ आंसर ही मायने रखता है, तरीका नहीं। रिजल्ट देखती है दुनिया, परिणाम देखती है, मेहनत कोई नहीं देखता है। कंपटीशन में यही तो होता है, कंपटीशन में सिर्फ आंसर देखता है एग्जामिनर, तुमने कैसे करके लाया है उसने से कोनो मतलब नहीं है। आइए, तो इसका आंसर होगा 14। कैसे होगा, क्यों होगा, अब हम इस पे चर्चा करेंगे। तो भैया सबसे पहले इनके अभाज्य गुणनखंड करोगे आप 27 44 के। ये क्या है, ये सम संख्या है? एक बार हाँ या ना में जवाब दीजिए। ये एक सम संख्या है, बिल्कुल सही। क्या है ये? सम संख्या है। इनको दो से हम अगर डिवाइड करेंगे तो दो एक कम दो और दो तिहाई छः, ठीक है, और दो सात चौदह, ओके, दो एक कम दो, दो तिहाई छः और दो सात चौदह, दो दूना चार। कोनो दिक्कत ना किसी को? जिन लोगों को लग रहा है कि तेरह सौ बहत्तर कैसे आया वो यहाँ देखे, मगर प्यार से इधर है देखो, ऐसे ऐसे आवा भैया, दो एक कम दो, सात उतार लो, दो तिहाई छः, घटाने पे आया, ऊपर चार उतार लो, दो सात चौदह, ऊपर से चार उतार लीजिए, दो दूना चार। इसीलिए हम जब दो से भाग किए हैं तो हमें वन थ्री सेवन टू मिला है। यही वो तरीका है, यही वो कारण है। समझ में आ गया सभी को? किसी को कोनो दिक्कत परेशानी तो मुझे एक बार हाँ बता दीजिए ईमानदारी के साथ। नहीं ना? पक्का आगे बढ़े फिर। चलिए, थोड़ा थोड़ा हिलते रहना चाहिए, नहीं तो लोगों को लगेगा ये रिकॉर्डेड क्लास है, बोलो नहीं रहा, नाम वाम नहीं ले रहा है, क्योंकि रिकॉर्डेड क्लास तो आजकल गुनाह हो चुकी है ना। हटाओ इनको, भगाओ, चलो।
दो छंग बारह और ये बने भैया आई के एक थी एक बन जाए सत्रह हो जाए तो दो अठे सोलह और दो छंग बारह, दो त्याई छा, दो चौक आठ, दो त्याई छा। तीन सौ तिरालीस किसका घन है? तीन त्रिका नौ त्रिक सत्ताईस होता है ना, सात सत्ता उनचास सत्ते तीन सौ तिरालीस होता है, सात का घन है तो सात चौक अट्ठाईस, सात नवाई तिरसठ, सात सत्ता उनचास, सात एक कम सात। इनका घनमूल करेंगे मेरे यारों, इनको ऐसे लिखोगे प्यार पे, दो तीन टाइम है, मीन्स तीन बार, सात भी तीन बार है, इनमें तीन तीन का जोड़ा बनता है, मैंने स्टार्टिंग में बताया है कि तीन तीन का पेयर बनाओगे, एक इसमें से आएगा, एक इसमें से आएगा, फाइनली फोर्टीन आएगा। तो ये वो तरीका था जिस तरीके से फोर्टीन आता है, मतलब टू सेवन फोर फोर का ए, मतलब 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 वही क्यूब रूट। साहिबा नूर समझ में आ रहा है? अभी भी अधिकांश बच्चे सेशन को लाइक नहीं किए हैं। आपकी जिम्मेदारी है कि क्लास को लाइक करें, तुरंत लाइक करें, देर ना करें। ये बहुत इंपॉर्टेंट मैसेज दिखाने वाला हूं, कहाँ पता है? देखा देखा तो तुम ही लोग का दिखावे वाला ही। जितने भी कैंडिडेट जुड़े हैं याद रखें, दिल में बसा लें, जिगर में बसा लें कि ये सेशन सिर्फ लाइव देख सकते हैं। ये बैच यूट्यूब पर मैं जीरो से बिल्कुल फ्री पढ़ाऊंगा। अगर आपका आज पहला क्लास है तो आप नीचे दिए गए नंबर पर मैसेज करिए, आपको सारी क्लास का लिंक मिल जाएगा इकट्ठा, आज तक जो चली है। लेकिन आज के बाद आपको रेगुलर लाइव आना है। live class एंड होने के बाद इसके रिकॉर्डेड वीडियो बाद में डाउनलोड करके देखने के लिए नहीं रहेंगे, ठीक है? सारे वीडियो कभी नहीं मिलेंगे आपको यूट्यूब पे, चाहे जितना खोजना। 9 पीएम से 9:40 पीएम के बीच आप लाइव आओ, ये टाइम है क्लास का। सारा काम धाम छोड़ के आओ अगर आपको गर्ज है, फ्री पढ़ना है तो। और सिखाने की पूरी गारंटी है, ganit नहीं आती है तो निकाल लीजिए टाइम 40 मिनट जिंदगी के लिए। जिंदगी बनाने के लिए 40 मिनट निकाल लीजिए, छोड़ दीजिए पूरी दुनिया 40 मिनट के लिए। और इंटरनेट बचा के रखिए, भगा दीजिए बेबी बाबा को 40 मिनट के लिए। इंटरनेट बचा के रखिए, इंटरनेट खर्चा मत करिए शाम के लिए। आइए एक और क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर कितना होगा? शायद पांच या छह लिख लो भाई फटाफट। चलो आ, इसका आंसर हर कोई बता लेगा। मुझे ये बताओ का घनमूल, इस पे मान मतलब वो ऑलरेडी घनमूल छिपा है, कितना आएगा बताओ? तेरह, दस, ग्यारह, अठारह।
ईमानदारी से बताओ कितना आएगा। और दस छः सौ अड़तालीस का देखो, इसका मान कितना आएगा भाई साहब? चलो छह नंबर में बताइए, जवाब दीजिए, मैं बता रहा हूं तरीका, कोई दिक्कत की बात नहीं है। दीपक अपना नाम थोड़ा सही कर लीजिए तो अच्छा लगे मुझे, थोड़ा अगर हो सके तो नाम जैसे नाम बना लीजिए, काहे को पूरे गांव का नाम मिला के जोड़े हो। हम्म बताओ भाई, एक ही बार कमेंट करिए। अलका सिंह पटेल, पूजा शुक्ला, लक्ष्मी, देखो तरीका बताओ, तरीका तरीका तरीका। पांच नंबर है, अगर इसका सी सही है तो आप कमेंट में लिखिए पांच सी, आप ग्यारह मत लिखिए। अगर छह नंबर का जवाब दे रहे हो, अगर इसमें ए सही है तो आप बताओ छह ए कमेंट में, बस इतना लिखना है। बहुत अच्छा, जिनको घन याद होगा उन्हें बहुत अच्छे से पता है कि ग्यारह का घन तेरह सौ इकतीस होता है, तो इसमें जो है आपका पांच में सी सही है, बट एमा ए नहीं सही है। बहुत अच्छा, इसमें आपका डी सही है, डी दस हजार छह सौ अड़तालीस जो है वो बाईस का घन है, दस हजार छह सौ अड़तालीस का घनमूल बाईस है, समझा ना? नेहा समझ में आ रहा है? दीपक, प्रतीक्षा, हीना, विजय, अश्वनी, मोहित, देव, धीरज। तो दस हजार छह सौ अड़तालीस कैसे आता है, आओ दिखाता हूं। दस हजार छह सौ अड़तालीस का घनमूल देखना है, मगर प्यार से, मगर बोर्ड पे देखना है, मुझे नहीं देखना है। कुछ लोग मुझे को देख के गड़बड़ा जाते हैं, अब बाद में मैं फिर देखो व्हाट्सएप पे आया रहता है। हमारे साथी लोग बहुत मजा लेते हैं, कहते हैं क्या क्या बोलते हैं बच्चे आपसे। हम कहते हैं बच्चे थोड़े ही हैं वो, वो बच्चों की उम्मीद करने वाले हैं। चलो देखो आगे, ये क्या एक सम संख्या है और एक भाज्य संख्या है, तो ये क्या होगा, दो से पूर्णतः विभाज्य है। आप दो से भाग करके इनको देखिए, दो पंचे दस, दो तिहाई छः, और दो दूना चार और दो चौक आठ। क्या ये सही हो सकता है? जरा एक बार सोचो कि दस हजार छह सौ अड़तालीस का आधा क्या होगा? दस हजार छह सौ अड़तालीस का आधा क्या होगा? पांच हजार तीन सौ चौबीस। छोटा छोटा पार्ट में सोचिए, दस हजार का आधा पांच हजार, छह सौ अड़तालीस का आधा भाई छह सौ का आधा तीन सौ अड़तालीस का आधा चौबीस, सही है। फिर से आप इनको दो से भाग करोगे तो दो दूना चार, ये बन जाएगा तेरह, दो छंग बारह, फिर ये बारह, दो छंग बारह, दो दूना चार। देखिए क्या ये सही है? फिर से तिरपन सौ चौबीस का आधा कितना होगा भाई? पांच हजार का आधा पच्चीस सौ होगा, और तीन सौ चौबीस का आधा डेढ़ सौ बारह, डेढ़ सौ बारह मतलब एक सौ बासठ, और पच्चीस सौ में एक सौ बासठ जोड़बा तो छब्बीस सौ बासठ हुए, सही है। फिर दो से भाग, दो एक कम दो, दो दूना तिहाई छह, दो तिहाई छह, दो एक कम दो। अच्छा तेरह सौ इकतीस का कहूँ सुने रहे हैं क्यों जने? कहाँ से आवा था, कौन गांव से? हम्म बताओ भैया। तो लोग कहाँ शकल देखे आया का? कुछ लोग ऐसे हैं ना, वो चुपचाप ऐसे देखा था, ऐसे लगता है कि बस हाथ जोड़े बैठा है, सीरियल चलता है, महाभारत चलता है, मतलब रामायण चलती है, बस भगवान की जय हो। बीच बीच में हाथ ना जोड़िए, कॉपी पेन लीजिए और लिखिए और बताइए। अब ठंडी टाइम वैसे भी आ गया है, कुछ लोग रजाई में घुस गए हैं, ना कॉपी लिए, ना पेन लिए, ना कलम लिए, देख रहा हूँ हम स्वेटर भी नहीं पहने और ये दौड़ रहे हैं नंगे पैर। बताओ, मैंने बताया ना कि math में वो वाली मोहब्बत करनी है जो अपने उससे करते हो। इसमें सब हमारे उसी एज ग्रुप के हैं, सब समझ रहे हैं मैं क्या बोल रहा हूँ। तेरी और मेरी मोहब्बत में बस फर्क है इतना, कितना कि मुझे सिर्फ तुमसे मोहब्बत थी और तुमको हमसे भी मोहब्बत थी। कितने लोग समझ गए? देखो अभी नहीं समझे तो वो समझ जाएंगे, क्लास में पूरा एंड तक बनिएगा। और वो जो ग्यारह है ना, उसका क्यूब है तेरह सौ इकतीस, क्या है? क्यूब है, तो ठीक है ग्यारह से कटेगा ये, ग्यारह कम ग्यारह, और ये हो गया कितना? तेईस, तो ग्यारह दूना बाईस और ग्यारह कम ग्यारह, ग्यारह ग्यारह हमें एक सौ इक्कीस ग्यारह। हाँ मैं बताने वाला कुछ और था लेकिन मेरी लाइन कहीं और घूम गई थी, अभी रुको बताता हूँ। वो इनका तीन तीन का पेयर बनाओगे, ग्यारह दूना बाईस, यानी ये कैसे आया, इनका घनमूल आ गया ना, सभी समझ गए ना?
समझ में आना चाहिए और जागते रहो आप लोग, इसलिए आपको बीच बीच में कुछ थोड़ा बहुत चुटकुल्ला भी मिलते रहना चाहिए, है ना। चेंज होता रहना चाहिए बीच बीच में। जैसे साठ वीडियो में देखते नहीं हो, आंटी लोग भाभी लोग लगी रहती हैं दस दस सेकंड में, है ना, और लोग देखते रहते हैं दो दो तीन तीन घंटे। तो मेरे पास चेंज करने का ज़्यादा कुछ नहीं है, तो मैं मुंह ही इधर उधर बनाता हूँ ऐसे ऐसे, तो लोग देखते रहते हैं हाँ देखो अब की ऐसे कर रहा है वैसे कर रहा है, भले मैथ नहीं समझ में आ रही। देखो आगे, आ, सात चार जीरो अठासी, इसका मान बताइए घनमूल में, ईमानदारी के साथ बताना, बिल्कुल पूरा ईमानदारी, फुल ईमानदारी। चालीस, पैंतीस, अड़तालीस, बयालीस, कितना आएगा? विजय, नेहा, गीता, एमडी शाहनवाज, जल्दी करें और फटाफट सेशन को लाइक भी करें आप लोग। देखो लाइक नहीं कर रहे हो, बगल में एक हार्ट वाला चिन्ह बना है उसको भी नहीं कोई क्लिक कर रहा है। हम्म, कुछ तो करो ना यार। वेरी गुड, चलिए आइए देखिए, इसका जो करेक्ट आंसर है वो सही है बयालीस। कितना है? फोर्टी टू। सबसे पहले अगर कोई जवाब दिया है तो उनका नाम है आ, नेहा तिवारी, मेनिका गौतम, धीरज, प्रियंका, सुमन, गुफरान। आइए बाईस आएगा, कितना आएगा? बाईस। तो जिनको मैथ नहीं आती उनको मैं एक ट्रिक बता रहा हूं, एक जुगाड़ बता रहा हूं कि जितनी ज्यादा आपको आपके उनसे मोहब्बत है, किससे पता है? जिससे भी हो तुम्हें मालूम होगा, इसमें कोई बुराई नहीं, कोई मतलब पाप नहीं है, वही वाली मैथ से कर लो। लेकिन दोनों में अंतर देखो तो मैथ की किताब खोल के बैठ तो नींद आती है, समझ में नहीं आता है, और उस वाली में सब कुछ समझ में आता है, उसमें आने के बाद फिर नींद नहीं आती है, रात बीत जाती है, है ना, दिन बीत जाता है। तो वही चेंज कर लीजिए बस, इधर का उधर। अब इससे छोटा ट्रिक और कुछ नहीं हो सकता है। फिर देखिए नींद नहीं आएगी तो फिर आने लगेगी, नींद ही बीमारी है।
और नींद उन किसी भी काम में नहीं आती जिसमें मजा आता है, अच्छा लगता है, उसमें किसी भी काम में नींद नहीं आती। नींद उसमें आती है जिसमें बोरियत महसूस होती है, जबरदस्ती बैठाया जाए उसी में नींद आती है। तो थोड़ा अपने आप को मतलब चेंज करिए, माइंड चेंज करिए कि हाँ कुछ अच्छा कर रहे हैं हम, मजा आना चाहिए। और हमारी कोशिश है इसीलिए कि मजा आए, इसलिए दो दो घंटे हमें लोग देखते रहते हैं। तो ये संख्या क्या है, सम है और भाज्य है, तो दो से कंप्लीटली डिवाइड होगी, ठीक है, दो से क्या होगी, कंप्लीटली डिवाइड होगी। देखो यहाँ पे कैसे, आइए यहाँ पे देखिए सेवन फोर जीरो एट एट, विभाज्यता नियम पढ़ाया गया कि नहीं, हाँ या नहीं? क्योंकि जब आगे बड़ी बड़ी संख्याएं होंगी तो आपको दिक्कत हो सकती है। विभाज्यता नियम पढ़ाया गया कि नहीं? हम्म, बताइए। देखिए ये क्या है, आठ। अगर किसी भी संख्या का अंतिम अंक जीरो दो चार छह आठ होता है तो सम संख्या होती है और दो से पूर्णतः विभाजित भी होती है। तो इसका मतलब ये क्या है, अगर दो से पूर्णतः विभाजित भी है, सम संख्या भी है, इसका मतलब भाज्य संख्या भी है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले इनको दो से भाग करेंगे। एक सैफी नाम से कोई कमेंट आ रहा था, इनको आधा घंटा के लिए होल्ड किया गया है, अब ये कोई कमेंट नहीं कर पाएंगे क्योंकि जिसको हम पसंद नहीं है उसको हम पसंद करते नहीं है। आइए दो तिहाई छः और ये दो सात चौदह, दो तिहाई छः और दो सात चौदह, सही है। चौहत्तर हजार अट्ठासी का आधा सैंतीस हजार चौवालीस। अब इनको देखिए लास्ट में चार है, सम संख्या है और भाज्य संख्या भी है, तो दो से फुल डिवाइड होगा, दो से फिर से भाग करेंगे आप तो दो एक कम दो और दो अठे सोलह, ठीक है, बचेगा एक, इधर जाएगा ये हो जाएगा दस, दो पंचे दस और दो दूना चार, दो दूना चार, फिर दो से दो नौ अठारह, दो दूना चार, दो छंग बारह, दो एक कम दो। अच्छा ये बानबे इकसठ कहीं सुना था हमने बचपन में, कहाँ से आया भैया ये? ये किस संख्या का घन या वर्ग है बताओ, जवाब दीजिए, किस संख्या का वर्ग या घन है, जवाब दीजिए फटाफट। चलिए जल्दी करिए, दस बजे वाली क्लास आज ना चलेगी नहीं, मैं BASIC MATHS दो घंटे पढ़ाऊंगा, इसे मजा आएगा। ये किस संख्या का वर्ग या घन है, जवाब दीजिए फटाफट।
दस बजे वाली क्लास आज ना चलेगी नहीं।
दिवाली बाद चलेगी, दिवाली बाद।
संख्या का वर्ग या घन है, जवाब दीजिए फटाफट।
नहीं कहो तो ये भी चला दूं मैं। ये किस संख्या का वर्ग या घन है बताइए।
नहीं कहो तो ये भी चला दूं मैं।
थोड़ा रुकना,
वर्ग या घन है बताइए।
घनमूल चल रहा है ना आज। ओके, थोड़ा सा मुझे टाइम देना, मैं आ रहा हूँ, आ रहा हूँ, बस आधा मिनट। बहुत अच्छा, वेरी गुड। गुफरान खान का आंसर आ चुका है, सुमन का आ चुका है, हुसैन अब्बास, वेरी गुड। एक और लाइव स्टार्ट कर दिया, कोई सेशन को छोड़ के उसमें नहीं जाएगा, ठीक है। जो DELED वाले बच्चे वेट करते हैं जिसमें, उसको भी मैंने शुरू कर दिया है, तो इसमें छोड़ के कोई वहां नहीं जाएगा। ओके चल भाई, ठीक है, बहुत अच्छा। ये इक्कीस का है, वेरी गुड, इक्कीस का है।
कोई सेशन को छोड़ के उसमें नहीं आए।
चलो भाई इक्कीस का है तो इक्कीस का घन क्या है? नौ हजार दो सौ इकसठ। इक्कीस से इसको भाग करेंगे कितनी बार जाएगा? इक्कीस का स्क्वायर चार सौ इकतालीस होता है, होता है ना। तो बिना भाग वाग किए डायरेक्ट तुम यहाँ चार चार एक लिखो और इक्कीस से इनको भाग करो, यहाँ इक्कीस लिखो, सही है। हमने बिल्कुल दिमाग नाम का चीज प्रयोग ही नहीं किया इसमें। अभी पता नहीं सही हुआ कि नहीं हुआ, नहीं लगाया दिमाग। तो देखो एक बार दिखाई देता हूं, कंफ्यूजन में होंगे ना कुछ लोग। देखो इक्कीस चौका चौरासी, बारह में से चार गया आठ, ऊपर छह उतारा, चौका चौरासी घटाओगे दो आएगा, ऊपर से एक उतारो एक, सही तो है ना? सही है ना? ठीक है, तो सब सही है। अंत भला तो सब भला। इनको दो दो का पेयर बनाओ भैया, एक में से एक दो बाहर निकला, दूसर के में से एक इक्कीस बाहर निकला, इनका मल्टीपल किया बयालीस आया, ये आंसर है। क्या है ये आंसर? किसी को कोई तकलीफ इसमें तो मुझे बता दो। हाँ यस, कोई परेशानी नहीं ना? एनी डाउट, एनी दिक्कत नहीं? ठीक है, सभी एक बार हाँ बोल दें अगर समझ में आ गया। पूजा यादव आएगा समझ में? सुमन कुमार आपको भी आ गया? अगला एक और भी नेक्स्ट घनमूल का क्वेश्चन, शांति से और प्यार से देखना। अब शांति और प्यार दोनों ना मिले तो केवल क्लास देखना। घनमूल, इसका घनमूल क्या होगा? जरा एक बार सोचिए, फिर मैं मिटा दूंगा ऑप्शन। चलो भाई, इक्यावन, अड़तालीस, इकतालीस एंड फिफ्टी फाइव। एनीवन कोई आंसर देगा? चल भाई जल्दी रेडी। यस यार, इसको मैंने लाइव तो किया बट अनलिस्टेड करके, क्या बीमारी है यार ये।
कोई आंसर देगा? चल भाई जल्दी रेडी। यस।
चलो ठीक है, बहुत अच्छे, ट्राई कर लीजिए एक बार, फिर मैं इसको बताता हूँ बिल्कुल विस्तार से। आ, इसमें सबसे पहला आंसर अगर कोई दिया है तो उनका नाम है गुफरान खान और अश्वनी, सुमन, प्रिया शुक्ला। प्रिया शुक्ला जी आपका बात बिल्कुल सही है कि उसको हम इक्कीस की जगह तीन और सात से डिवाइड कर सकते थे, लेकिन लेकिन हमने अभी घन दिखाया था आपको संख्याओं का, तो उसका डायरेक्ट प्रयोग कर सकें इसलिए मैंने वैसा नहीं किया, बाकी बेसिक में वैसे ही करना चाहिए था। चलो आगे बढ़े, आइए। इसका करेक्ट आंसर है ये 55। कैसे करेंगे चलो देखें आगे आइए। DELED वाली क्लास सिर्फ एप्लीकेशन में चल रही है अभी, और ये दिवाली बाद चलेगी यूट्यूब पे, अब अभी नहीं चल रही है यूट्यूब पे, दिवाली बाद चलेगी। एक सौ छाछठ तीन सौ पचहत्तर, बढ़िया, गुड। देखिए लास्ट में फाइव है तो ये संख्या सम तो है नहीं और सम भी नहीं है और ये दो से पूर्णतः विभाजित भी नहीं है क्योंकि लास्ट का अंक पांच है। अब सवाल अगर क्या ये तीन से पूर्णतः विभाजित है, उसके लिए इसके अंकों का योगफल तीन से विभाजित होना चाहिए। अंकों का योगफल होगा छः एक सात, छः तेरह, तीन सोलह, सोलह चार बीस, तीन तेईस, पाँच अट्ठाईस। अट्ठाईस तीन से पूर्णतः विभाजित नहीं है तो ये तीन से विभाजित है ही नहीं। अब हम बिना सोचे समझे पांच से भाग करेंगे, पांच से पक्का है तो पांच से भाग करिए इनको, इनको पांच से भाग करिए करिए तो पांच तिहाई पंद्रह, ये बचे एक हो जाएगा सोलह, फिर पांच तिहाई पंद्रह, फिर बचेगा एक हो जाएगा तेरह, तो पांच दूना दस, बचेगा तीन हो जाएगा सैंतीस, और पांच सते पैंतीस, बचेगा दो पचम पच्चीस। भाई तैंतीस हजार दो सौ पचहत्तर को जरा पांच से गुणा करिए, कितना आएगा, एक बार ट्राई करिए। विक्की समझ में आ रहा है? एनी डाउट नहीं ना? जो कैंडिडेट इस क्लास में DELED के उद्देश्य से आए हो कि हम DELED वाला पढ़ेंगे, तो बाबू वो समझ लें कि DELED वाला क्लास आपका नेक्स्ट वीडियो में आएगा, क्योंकि कुछ बच्चों को इसका लिंक टेलीग्राम पे दिया गया था कि इसमें DELED का पढ़ाया जाएगा सेकंड सेमेस्टर का अर्जुन बैच, तो जो अभी इसमें नहीं चलेगा आज। बढ़िया है ना? आइए इनको फिर से हम पांच से डिवाइड करेंगे, एक बार चेक कर लेना गड़बड़ तो नहीं है ना। पांच छंग तीस, ये हो जाएगा तीन हो जाएगा बत्तीस, फिर पांच छंग तीस, बचेगा दो हो जाएगा सत्ताईस, पचम पच्चीस, बचेगा दो हो जाएगा पच्चीस, पचम पच्चीस। तैंतीस दो सौ इक्यानवे किसी का आ रहा है। सुमन सैफी सही है आपका, पक्का? कभी नहीं सही है, पूरी तरह गलत है। आ, किसी का मन में कोई और डाउट है तो मुझे बता दो एक बार। वेरी गुड, बहुत अच्छा। लवकुश आर्या सही है, ठीक है, आगे बढ़े। अच्छा, छाछठ पचपन को अगर आप पांच से गुणा करिए तो तैंतीस दो सौ पचहत्तर आएगा। हम्म, फिर से इनको पांच से करिए, पांच एकम पांच, ये हो जाएगा सोलह, पांच तीन पंद्रह, एक बचा हो गया पंद्रह, फिर पांच तीन पंद्रह, पांच एकम पांच। अब देखिए ग्यारह का बन गया, ग्यारह का घन तेरह सौ इकतीस होता है, तो ग्यारह से भाग करोगे एक सौ इक्कीस आएगा।
ठीक है, तो फाइनल में क्या आएगा? तीन बार पाँच पाँच और ग्यारह जो है तीन बार। फाइनल में आप इनका जोड़ा बनाओगे, तीन तीन का जोड़ा बनेगा, एक पांच निकलेगा जोड़ा में से, एक ग्यारह निकलेगा, फाइनल में पचपन आएगा आंसर, खत्म। पार्थ कुमार नया टॉपिक नहीं लेना का यहाँ पे, यहाँ पे सबको समझ में आना चाहिए। प्रिंसी यादव समझ में आया? आशुतोष सभी को समझ में आ रहा भैया एकदम मस्त तरीके से। तो आप लोग सेशन को लाइक भी करिए, देखिए आधा से ज्यादा ना बच्चा लोग लाइक नहीं कर रहा है। चलिए फटाफट लाइक करिए तुरंत, तब आगे बोलूंगा, नहीं मैं एक लफ्ज नहीं बोलूंगा। आगे चलें तो ये था घनमूल। अभी इसमें और भी बहुत सारे हैं घनमूल के क्वेश्चन, जैसा कि मैं लिख दिया सत्रह सौ अट्ठाईस का बताओ कितना आएगा। क्वेश्चन नंबर यहाँ लिख दो पच्चीस, अच्छा लगेगा, अच्छा लगेगा बता दो फिर, अच्छा लग रहा है इसी पे। सत्रह सौ अट्ठाईस का घनमूल कितना होगा? इक्कीस, बारह, तेरह, पच्चीस, बयालीस आठ सौ पचहत्तर का बताओ। सभी पूर्ण घन संख्याएं हैं। बताइए भैया, बताइए फटाफट बताइए, तो बीच में ब्रेक होगा ना, क्लास का टाइम ओवर हो गया है। राहुल शर्मा, ये लाइव PVR study ऐप पे दिवाली बाद चलेगा, दिवाली बाद वैसे चलना चाहिए अभी और ना कुछ। क्या कह रहे हो? किसी को कोई डाउट है तो मुझे बता दो ईमानदारी के साथ। नहीं ना? नो डाउट, एनी डाउट किसी को नहीं? तो प्रैक्टिस भी बहुत जरूरी है, प्रैक्टिस बहुत जरूरी है। आपको घन याद होना चाहिए, बिल्कुल वैसे याद होना चाहिए जैसे आपको आपका नाम पता है। जैसे आपका कोई नाम पूछा, आपने कहा मेरा नाम पंकज है, मेरा नाम पूजा है, मेरा नाम मोहित है, लवकुश है, शोभित है, कुछ भी है। ये तो नहीं करते हो ना, कोई आपका नाम पूछे तो खुजलाते हो, थोड़ा देर सोचते हो, थोड़ा सा फिर बताते हो, कॉपी वॉपी लेके हिसाब किताब करते हो, नहीं ना?
तो आपको घन याद होना चाहिए। जैसे मैंने कहा इक्कीस का घन बानवे इकसठ, बीस का घन आठ हजार, हाँ, दस का घन एक हजार, ऐसे याद होना चाहिए आपको। तो बहुत अच्छा, पच्चीस नंबर में अगर हम सही जवाब की तरफ आगे बढ़ते हैं तो सत्रह सौ अट्ठाईस का आएगा बारह, क्या आएगा बारह। छब्बीस नंबर में अगर आगे बढ़ेंगे तो पैंतीस आएगा, सी वाला पैंतीस आएगा। शुक्ला जी का सही है, पूजा शुक्ला, प्रिया शुक्ला, प्रतीक शुक्ला, मोहित, सुभीष, निवास कुमार, श्वेता त्रिपाठी, हिना खातून। आगे बढ़े, कोई दिक्कत परेशानी नहीं ना? देखो भाई, नाम जो है ना, आ, कुछ भी मिल जाए उसमें से एक पार्ट जिनके डबल होते हैं तो मैं बोल देता हूँ। एक दिन एक लोग बोल रहे थे कि आप जो है ऐसे ऐसे कमेंट बोलते हैं, शुक्ला यादव, त्रिपाठी, मोहित वगैरह वगैरह, इससे कोई मतलब नहीं है, ठीक है। कोई भी नाम बोले आगे पीछे किधर से भी। और दूसरी बात, आजकल मीडिया वाले इतनी गंदगी फैला रखे हैं, तुमको पता है? पता है कि नहीं? अभी देखिए देवरिया में इतना गंदा कांड हुआ था, इतना दुखद कांड हुआ था, उसमें दिखा रहे थे कि देवरिया में जो है यादवों और ब्राह्मणों के बीच में लड़ाई हो गई, मीडिया वाले मोटा मोटा हेडलाइन में, समझ रहे हो। परसों देखो दिखा रहे थे भारत पाकिस्तान में भयंकर युद्ध शुरू। मैं सभी से यही रिक्वेस्ट करूंगा कि जितने भी ये गंदे चैनल हैं मीडिया के नेशनल लेवल के, इन सबको बाइकाट करें, कभी न्यूज ना देखें, कोई मतलब नहीं, सिर्फ भड़काते हैं बस। एक छोटी सी न्यूज पाएंगे दस सेकंड पंद्रह सेकंड की, उसी को दिखाएंगे। बॉलीवुड का दिखाएंगे, देखो किसको बेबी होने वाला है, देखो कौन खाना नहीं खाया कौन नहीं नहाया, ये सब दिखाएंगे। बाकी बेरोजगार कितने घूम रहे, लाठी खा रहे हैं, कितने स्टूडेंट सुसाइड कर रहे हैं, नौकरी नहीं मिल रही, कितने लोगों की नौकरी ना मिलने की वजह से शादी नहीं हो रही, उनके बूढ़े माँ बाप तरसते रह जा रहे हैं, कितने लोगों के घर में आग नहीं जल रही, खाना नहीं मिल रहा है, वो सब नहीं दिखाएंगे। अधिकांश ऐसा केस है, है ना। लेकिन आप लोग तो समझें, पढ़े लिखे और पढ़े लिखे लोगों को राजनीति में लाएं, एक प्रकार से पढ़े लिखों को जिताएं। ये कहना आजकल भी एक क्राइम वर्ड हो चुका है, पढ़े लिखे को वोट दीजिए अगर कह दिया तो ये गड़बड़ है ना, ये भी एक प्रकार से अपराध है कहना। चलो देखिए फिलहाल आगे बढ़ते हैं, ऐसा कुछ केस हुआ इसलिए मैं ऐसा बोल रहा हूं अभी हाल ही में। आइए आगे कुछ टॉपिक पे बढ़ते हैं। अट्ठावन बत्तीस, इसका क्या आएगा आंसर बताइए, इसका घनमूल क्या होगा? एनीवन कोई बताएगा?
अगला क्वेश्चन, ये सत्ताईस नंबर आप मान लीजिए, इसको ऑप्शन भी दे दूं क्या? सत्ताईस नंबर मान लीजिए, तेरह, सत्रह, उन्नीस या अठारह। अट्ठाईस नंबर मान लीजिए, बत्तीस सात सौ अड़सठ का घनमूल। बताइए, सोलह, बत्तीस, उनतीस, छत्तीस। याद रहना चाहिए क्योंकि आपको घन याद होगा तो घनमूल भी याद होगा। इसमें सबसे पहला सही जवाब आया है वो है राजेश काजले, सलमा खान, प्रतीक्षा तिवारी, आशुतोष। अगले का सही आंसर है गोविंद सिंह का, गुफरान खान और आशुतोष राठौर। वेरी गुड। अगले का भी सही आंसर है thirty two. Question number twenty nine डाल दीजिए यहाँ पे, ट्वेंटी नाइन। ये बताइए तेरह हजार आठ सौ चौबीस, तेरह हजार आठ सौ चौबीस का घनमूल बताओ भाई। सत्ताईस, तेईस, चौबीस या उनतीस, कितना आएगा? देखो अगर बीच में मैं ब्रेक करके जाता हूं तो अधिकांश बचवा भाग जाता है, है ना, अधिकांश भाग जाता है, फिर नहीं आता है। आरती गुप्ता दस बजे वाली क्लास ये चल रही है जो बेसिक चल रही है अभी प्रेजेंट टाइम में। आज DELED का क्लास नहीं है, DELED का क्लास यूट्यूब पे नहीं है, PVR Study ऐप में रिकॉर्डेड वीडियो कोर्स है। अगर आप चाहें तो जाके एनरोल कर लीजिए और नहीं तो इंतजार करिए, चलाएंगे। DELED वाले में मजा नहीं आती, आप लोग क्लास को लाइक शेयर नहीं करते हो। दिवाली बाद चलाएंगे, दिवाली बाद चलाएंगे चौदह पंद्रह तारीख से, चाहे पाँच लोग देखोगे चलाएंगे। आ, इसका सही आंसर आएगा ट्वेंटी फोर। क्या आएगा इसका सही आंसर? Twenty four. और ऐसे ऐसे है, बहुत सारा क्वेश्चन है, बहुत सारे टॉपिक हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं। तो चलिए कुछ और प्रैक्टिस कर लेते हैं।
कुछ और प्रैक्टिस कर लें, इसी में लगे हाथ। चलो मुझे आप लोग खोज के बताओ, ईमानदारी के साथ खोजें और बताएं। आइए ये बताइए, इसमें देख के बताओ और देखते हैं नकल करने की अकल कितने लोग को है। फटाफट बताओ। तिरालीस का घन, फोर्टी थ्री का घन बताओ, देख के नकल करके बताओ। फोर्टी थ्री का घन बताइए, सब लिखा है इसमें पचास तक। देखते हैं नकल करने की अकल कितने लोग को है जो जल्दी बताते हैं। सोना, सुमित सिंह, श्वेता त्रिपाठी, पूजा शुक्ला, अर्जुन सिंह, बहुत अच्छा, वेरी गुड, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा है। फोर्टी थ्री का हो जाएगा मेरे यारों seventy nine thousand five hundred seven. ये आई पे काय को लिख रहा है, वही पे लिखो ना, ठीक है। अच्छा, नकल करने की अकल इसमें सबसे ज्यादा जिसको है तो उनका नाम है आ, गोविंद सिंह। हमारा उद्देश्य इसको दिखाना और इसमें पूछना यह है कि आपको ये याद हो जाए, भले देख के ही याद हो जाए, लेकिन ऐसे प्रैक्टिस होगा साथ साथ में आपको याद हो जाए। अड़तीस का बताइए, थर्टी एट का, थर्टी एट का घन बताओ। चलो थर्टी एट का बताओ, दिखा के पूछना नहीं सही है ना, कोई बात नहीं, चलो नहीं पूछेंगे दिखा के, रुको चलिए हटा देता हूं, जाने दो। आप सभी मुझे उन्नीस का बताओ, चलो उन्नीस का, उन्नीस का बताइए, उन्नीस, उन्नीस का घन बताओ। वेरी गुड, सभी को याद होना चाहिए। मनीषा, गीता वर्मा, हिना खातून, आरती सिंह, पूजा यादव, वेरी गुड। उन्नीस का देखिए काफी बच्चों ने बता लिया, काफी बच्चे गड़बड़ा गए। आपको याद रहना चाहिए, ऐसे धीरे धीरे प्रैक्टिस करेंगे, धीरे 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 याद हो जाएगा। चलो बीस का जैसे हो जाता है आपका आठ हजार, तो वैसे उन्नीस का हो जाता है अड़सठ, उनसठ। सत्रह का घन बताइए, कितना? सेवनटीन का घन बताइए, जल्दी जल्दी कमेंट करिए ना, पांच घंटा काहे को लगाते हो भाई? बहुत अच्छा। सेवनटीन का उनचास तेरह, उनचास तेरह। तेईस का बताओ, तेईस का, ट्वेंटी थ्री का घन क्या होगा? कितना? आ, बहुत अच्छे लक्ष्मी देवी, सबसे पहला जवाब है इनका। शोभित कुमार का वेरी गुड, दीपू कुमार, ओम विश्वकर्मा, प्रीतम कुमार, बहुत अच्छा बच्चा, वेरी गुड। चलिए ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। कमेंट सबका दिख रहा है, बट कमेंट देखने के लिए मुझे यहाँ झुकना पड़ता है, ये प्रॉब्लम है। ठीक है, तेईस का हो जाएगा कितना? बारह, एक सौ सड़सठ। उनतीस का घन कितना होगा? उनतीस का घन कितना होगा? किशोर कुमार यादव, पिंकी राव, उनतीस का कितना होगा? ट्वेंटी नाइन का। बहुत अच्छा, सबसे पहला जवाब निवास कुमार, पूजा शुक्ला, प्रतीक्षा, ठीक है, बहुत अच्छे। उनतीस हजार समथिंग कितना? देखिए एक चीज मैं बताऊं क्या, आपको एक दिन बताया था जुगाड़ गुणा करने का, इनका घन निकालेंगे कैसे? देखो देखो देखो, ये बताया था ना, उनतीस का स्क्वायर पता है, ऐसे पहले गुणा कर लीजिए, बताया था ट्रिक कि नहीं, इनका गुणा कैसे करेंगे, हमें टेबल नहीं आता है। किनारे किनारे का गुणा करिए, नौ नौ इक्यासी, इक्यासी का एक हासिल आया कितना? आठ। तिरछा गुणा करिए, नौ दूना अठारह, नौ दूना अठारह, अठारह अठारह जोड़ो छत्तीस, छत्तीस में हासिल जोड़िए आठ, छत्तीस चार चालीस चार चौवालीस, चौवालीस का चार हासिल कितना आया? चार। किनारे किनारे का गुणा करिए, दो दूना चार और चार आठ, आठ सौ इकतालीस होता है उनतीस का स्क्वायर। अब आठ सौ इकतालीस को उनतीस से गुणा कर लीजिए, बहुत अच्छा। चौबीस तीन सौ नवासी, कितना? चौबीस तीन सौ नवासी। किसी को कोई परेशानी, कोई दिक्कत नहीं ना, ये प्रैक्टिस होगा एक प्रकार से, ठीक है। और ये सारे क्वेश्चन हम बीच बीच में कुछ डिस्क्राइब करेंगे, बाकी रेगुलर क्लास में आप आओगे तो वहां डिस्क्राइब होगा, ठीक है। जैसे आ, मैंने कहा कि under root three, under root three ये लिखा है, इंटू अंडर रूट थ्री और इंटू अंडर रूट थ्री।
ये आ, किस प्रकार की संख्या है? इसको तो छोड़ो, लिखो इसका मान क्या होगा। एनीवन जल्दी गेस करिए। अगर आपको नहीं पता इसके बारे में कि कैसे होगा क्या होगा तो आप नो लिख के कमेंट कर सकते हैं। नो मीन्स मतलब मुझे नहीं पता है। पहला ऑप्शन, दूसरा ऑप्शन, तीसरा का ऑप्शन, डी वाला जीरो। ट्राई अगेन भाई, एक बार और ट्राई करिए। चलिए सेकंड क्वेश्चन अगला ट्राई करिए, मैं बताऊंगा अभी, टेंशन लेने की कोई बात नहीं। चलो ये बताइए, सबसे बड़ी परिमेय संख्या, सबसे बड़ी परिमेय संख्या आ, क्या आपने कभी देखा है कहीं? कहीं मिली थी कि नहीं मेला वाला में, बाजार बाजार में? सबसे बड़ी परिमेय संख्या, आइए पहला ऑप्शन है शून्य ही सबसे बड़ी परिमेय संख्या है, या सौ ही सबसे बड़ी परिमेय संख्या है, या सौ हजार मीन्स एक लाख, या अनंत यानी इनफाइनाइट। बहुत अच्छा, बहुत सारे बच्चे जुड़े हैं, मुझे उम्मीद नहीं थी आज कितने बच्चे जुड़ेंगे, मुझे लग रहा था कि सब घर भाग गए हैं, लेकिन 6990 बच्चे जुड़े हैं। बहुत बहुत धन्यवाद सभी को। मुझे नहीं लग रहा था कितने बच्चे आएंगे आज की डेट में। बहुत अच्छी, चलिए हमारा एक बच्चा एक हज़ार से कम थोड़ी है। प्रतीक्षा तिवारी जी आपका कमेंट आ रहा, मोनिका जी आपका भी कमेंट आ रहा, रुचि मौर्य, शीला कुशवाहा, दीपक, समरीन, सैफी, प्रियंका, प्रशांत और गौतम राजा, हिना खातून, रंजीत, सुशील, सभी का कमेंट आ रहा है। आइए, ये तीन बार है, जब इनका दो बार गुणा होगा तो ये तीन हो जाएगा, ओनली थ्री, एंड ये रूट से बाहर निकल जाएगा, इनका कल्याण हो जाएगा जोड़ी बन जाने के बाद, सिर्फ तीन आएगा मान, और ये बेचारा फंसा रहेगा इसी में, तो ये फाइनल में तीन गुणा ये आएगा, यानी बी वाला। फर्स्ट में कौन सा? बी वाला। सेकंड क्वेश्चन का आंसर होगा डी वाला, सेकंड में डी। बहुत अच्छा, चल भाई आगे बढ़े। आइए आइए जनाब, आप ही का इंतजार था भैया। क्वेश्चन नंबर तीसरा ध्यान से देखा सभी लोग, और मैं बताओ जल्दी जल्दी फटाफट का।
संख्या एक, संख्या वन है, ये क्या है? अभाज्य संख्या है या भाज्य है? कमेंट में फट से बता दो। संख्या वन भाज्य है कि अभाज्य है या सह अभाज्य है? हाँ, बेवकूफ बनाने के लिए ऑप्शन तो होना चाहिए ना। या फिर नॉन ऑफ दीज, इनमें से कोई नहीं। कमेंट में आप लिखेंगे, तरीका ये है कि थ्री में अगर बी है तो थ्री बी, सी है तो थ्री सी, डी है तो थ्री डी, ये तरीका है। कोई ये चीज नहीं लिखेगा भाज्य भाज्य। अरे मिस्टर आप लाइक एंड शेयर करिए बोलिए, ठीक है। ये आप कमेंट में उत्तर मत दीजिए बैठ के, आपके लिए इतनी बड़ी अथॉरिटी नहीं है इसको करने का। आप देखिए आपका कमेंट अलग से आ रहा है, कहेंगे ये खुद ही पढ़ रहे हैं। लाइक शेयर करवाइए आप। चलिए आगे बढ़े। नेहा तिवारी जी आपका कमेंट आ रहा है। समरीन सैफी, हाँ कमेंट आ रहा है। सुशील जी आपका भी कमेंट आ रहा है। संख्या वन जो है भैया ये बिरादरी से बाहर है। जैसे इंसानों में एक मेल फीमेल होते हैं ना, एक और होते हैं, सुने हो? वैसे मान लो, लेकिन मैं इसकी बेइज्जती नहीं कर रहा हूँ इतनी बड़ी। ये मतलब ना तो भाज्य है ना अभाज्य। क्यों? क्योंकि ये भाज्य और अभाज्य में से किसी के नियम का पालन नहीं करता है, बिल्कुल निहट्ठा है। तो ये क्या है? ना तो भाज्य है ना अभाज्य है ना सहअभाज्य है। सहअभाज्य के लिए दो संख्या चाहिए, तो इसमें डी वाला ऑप्शन है। थ्री में कौन सा है? डी वाला ऑप्शन है। याद रखना ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये अधिकतर लोग इसको अभाज्य समझ लेते हैं, अभाज्य नहीं है, सर्च कर लेना कहीं, ठीक है। मनीष साहू समझ में आ रहा कुछ? अश्वनी, आप सभी क्लास को लाइक नहीं किए, अधिकतर बच्चे नहीं किए, निवेदन है फटाफट लाइक करें और अगले सवाल की तरफ मुंह फैला के देखते रहें, मीन्स आगे बढ़े। चल भाई जल्दी से फोर नंबर आपकी मोटका लिखेंगे थोड़ा सा। ये बताइए, बहुत ही छोटी छोटी सी संख्याएं हैं, प्यारी प्यारी सी, नन्ही नन्ही सी। हम्म संख्या जीरो परमीय है कि अपरमीय? कॉन्सेप्ट सबके लिए वही है। रेफनल है, रेफनल है मतलब परमीय संख्या, इरेफनल है मतलब अपरमीय संख्या, और सी मतलब नॉन ऑफ दीज, इनमें से कोई नहीं, हमें नहीं पता है। चलो भाई प्रिंसी यादव जी, बहुत बहुत अच्छी बात है कि आप आ गए और पढ़ रहे हैं, ठीक है, बढ़िया है। <clears throat> और अगला देखिए, कुछ ऐसे बच्चे हैं जो लगातार कमेंट कर रहे हैं और कुछ ऐसे हैं जो शर्मा रहे हैं अभी थोड़ा थोड़ा। आ, अगला नेक्स्ट क्वेश्चन किस टॉपिक का लें, टॉपिक बताओगे आप लोग? चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव, ठीक है। तो फोर नंबर में जीरो एक परिमेय संख्या है, शून्य is a rational number, A है, फोर में ए सही है। ये बताइए कि zero point zero zero five अगर इसका गुणा हो जाए किससे पता है तो का पच्चीस से, देखे मान कितना है भैया बतावा हो सब ही चला। ए, उल्टा होएगा। फाइव में जवाब दीजिए A B C D, very good, बहुत अच्छे बच्चे। जिनको भी ganit सीखना है कोई क्लास को छोड़ के नहीं जाएगा, क्लास को पूरा एंड तक देखेंगे। और अगर आप एंड तक देखेंगे तो ganit सिखाने की हमारी पूरी फुल गारंटी होती है कि आपको हम math में मास्टर बना देंगे, यानी हम आपको सिखाते हैं शून्य से, बिल्कुल शून्य से सिखाते हैं, एकदम जीरो से सिखाते हैं। ये क्लास नंबर ग्यारह बारह जो भी होगी आज प्रैक्टिस सेट है। अगर इसका सारा पार्ट आप देखेंगे इस बैच का तो आपको बहुत कुछ मिलेगा, बहुत कुछ। इसका जवाब दीजिए फिर हम लोग आगे बढ़े। चलो भाई आगे बढ़े। हम्म लिखिए अगला, DELED की परीक्षा में पूछा गया सवाल है, और उसे जिनको बेसिक सीखना है उनके लिए तो बहुत बढ़िया है। छह नंबर होएगा, सात नंबर लिखिए। निम्न में प्राकृतिक संख्या है, प्राकृतिक मीन्स नेचुरल नंबर। निम्न में प्राकृतिक संख्या है कौन सी है भैया? पहला है तीन बटा पांच, दूसरा का है अंडर रूट तीन, तीसरा का है नौ और एक बटा चार।
सेवन ए, सेवन बी या सेवन सी, क्या सही होगा? जल्दी करें फटाफट, जल्दबाजी नहीं। अश्वनी, तोमेश भरद्वाज, प्रतीक्षा तिवारी, रंजू पटेल, गीता कुमारी, प्रतिमा, गौतम, मोहम्मद, सबके कमेंट्स आ रहे हैं। चलो भाई देखो, जिनके सेकंड नाम है हम किसी किसी का एक ही नाम बोलते हैं तो नाराज ना हुआ करें। नेचुरल नंबर इसमें है तो सबसे पहला जवाब अगर सेवन में कोई दिया है तो ऐसी महान आत्माओं में सबसे बड़ी आत्मा का नाम है गोविंद सिंह। और उसके बाद में सही तरीके में अंजलि राव ने कमेंट किया है, समरीन सैफी, शीला और हीना खातून। आइए, इसमें जो नेचुरल नंबर है वो है कौन सा? नाइन। सी वाला सही है। कौन सा है? सी वाला सही है। प्राकृतिक संख्या वन से लेकर अनंत तक होती है ना। क्वेश्चन नंबर आठ, आठ नंबर में ये बताओ कि सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या कौन सी है? सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या, सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या। चल भाई जल्दी से, स्मॉलेस्ट नेचुरल नंबर। हम्म, सब पटाखे फोड़ रहे हैं खोपड़ी पे यार, मेरा तो दिमाग ही काम करना बंद कर देता है। बहुत अच्छा, वेरी गुड। आगे नाइन नंबर, हाँ, संख्या सोलह के अपवर्तक है। बहुत अच्छा, अच्छा, very good, very good, very good. इसका सही जवाब है सबसे छोटी नेचुरल नंबर वन है।
नॉन ऑफ these, इनमें से कोई नहीं। नाइन नंबर में जवाब दीजिए। प्रियंका भरद्वाज, आंसर तो बता ही रहा हूं मैं, थोड़ा सब्र रखिए। रुचि मौर्य, बहुत अच्छा। प्रिंसी यादव, संकज कुमार, भाई पंकज सुना था, रंकज सुना था, संकज भी सुन लिया। जनसंख्या इतनी बढ़ रही है कि नाम लोग तोड़ मरोड़ के रख रहे हैं। संख्या सोलह के अपवर्तक, अपवर्तक को इंग्लिश में फैक्टर बोलते हैं और इसको आप विभाजक भी कह सकते हैं, ठीक है। तो अगर हम सही जवाब की बात करें नाइन नंबर सवाल का, तो सबसे पहले जिन्होंने दिया है उनका नाम मैं जरूर बोलूंगा। अपवर्तक को फैक्टर बोलते हैं, फैक्टर। गुणनखंड भी बोलते हैं क्या? हाँ, गुणनखंड भी बोलते हैं। अ, सबसे पहला जवाब दिया शीला कुशवाहा ने और सुशील कुमार यादव दूसरे नंबर पर हैं, बाकी उसके पीछे सब लोग लगे हुए हैं। अ, क्वेश्चन नंबर दस, क्वेश्चन नंबर दस ये बताइए, वन माइनस, माइनस माइनस का है लिखे, लिखो आठ यक्स स्क्वायर को पूर्ण वर्ग बनाने के लिए, बनाने के लिए क्या जोड़ा जाए? चलो भाई बताओ, है इसमें क्या जोड़ा जाए? पूर्ण वर्ग बनाने के लिए क्या जोड़ा जाए? पहला है इसमें यक्स जोड़ दो भैया, दूसरा का है आठ जोड़ दो, तीसरा का है शून्य जोड़ दो, और चौथा है नहीं दिल मानता है तो सोलह एक्स का स्क्वायर जोड़ दो। जवाब दीजिए। जिनको ना आ रहा है वो कमेंट में नो लिखेंगे, हम जान जाएंगे कि आपको नहीं आ रहा है, इसमें कोई घोर बेइज्जती नहीं है। हार नहीं माननी चाहिए, कोशिश करते रहना चाहिए। हम्म, आप लोग क्लास को लाइक शेयर करें। देखिए ये दिवाली और धनतेरस की वजह से बच्चे कम हैं, इसके डबल बच्चे होने चाहिए डेली। मैंने बताया कि इसका रिकॉर्डेड वीडियो बाद में नहीं मिलेगा, कतई नहीं मिलेगा बाद में। जो लोग दिवाली मना रहे हैं मनाने दो, धनतेरस है आज, अभी दिवाली थोड़ी है, और वो भी जो है अभी दो दिन बचा है। तो ये थोड़े कि हम त्यौहार के दो दिन पहले बंद कर देंगे, त्यौहार के तीन दिन बाद तक बंद किए रहेंगे, नहीं।
सरकारी काम नहीं है। बहुत अच्छा, इसमें कुछ नहीं जोड़ना है, इसमें कुछ नहीं जोड़ना है कि जोड़ना है? ए भैया पूर्ण वर्ग बनाना है। क्या बनाना है? पूर्ण वर्ग। गजब मुसीबत है यार, हम तो पूर्ण घन समझ रहे थे। तो देखिए यक्स तो नहीं बढ़ाना है, यक्स तो ठीक है ठाक है अवस्था में, पूर्ण वर्ग है ये। नाइन मतलब मीन्स इसको बनना चाहिए ना, तो नाइन कैसे बनेगा ये? नाइन क्या जोड़ेंगे? हम्म देखिए सबसे पहले इनकी कहानी समझिए, आंसर इसमें भले कोई ना सही हो। देखो जो पूर्ण वर्ग संख्याएं होती हैं साथी मेरे, उनका मतलब पहले समझो, ऐसा कुछ होता है। ए रुक जा, देखो जैसे संख्या चार है, ये पूर्ण वर्ग संख्या है। इसका मतलब क्या है कि इसको हम किसी संख्या के ऐसे स्क्वायर को रूप में लिख सकते हैं, दो का स्क्वायर, लेकिन आठ ऐसा नहीं होता है। और अगर हम तीन का स्क्वायर बात करें तो नौ होता है। तो जो आठ है चार और नौ के बीच में है, तो कैसे बनेगा? मतलब जोड़ने की बात हो रही है, तो या तो इसको माइनस में कुछ जोड़ करके चार बना दो, और या तो प्लस में कुछ जोड़ करके नौ बना दो, ठीक है। तो इसमें फिलहाल ऑप्शन तो कोई नहीं सही है, लेकिन हमें लाना क्या है? दो रास्ता है, एक तो आप आगे बढ़ जाओ तो इसको नौ एक्स स्क्वायर बना दो, एक आप इसको पीछे लेके चले जाओ और चार एक्स का स्क्वायर बना दो। तो आगे बढ़ना जिंदगी में सीखा है मैंने, इसीलिए जो डिजिटल बोर्ड है ना, ये जमीन से चार फुट ऊपर लगा है। एक तख्ता मैंने बनवाया बाद में, पहले इसको पहले ही ऊपर लगवा दिया था। यहाँ पे ऐसी बात आई तो मैंने बता दिया क्यों, क्योंकि जो पोडियम था काफ़ी बड़ा था, अगर इसको नीचे लगवाता तो पोडियम कटवाना पड़ता। मैंने कहा कटवाएंगे नहीं बिल्कुल, हम सब ऊपर करवा देंगे, ठीक, छोटा नहीं करने का। आइए ठीक है, तो हम क्या ले आएंगे, नौ एक्स का स्क्वायर, हम इसमें जोड़ देंगे एक यक्स का स्क्वायर, यानी ये हो जाएगा नौ एक्स का स्क्वायर। फाइनली अगर हम बात करें तो इसमें यक्स का स्क्वायर जोड़ना चाहिए, क्या? यक्स का स्क्वायर। यहां पर अगर ये ऐसे होता तो वन दस का ए सही था, आठ ऐड करके सोलह कर सकते हैं। जो लोग कह रहे हैं वो थोड़ा सा दिमाग लगाएं, इसमें आठ नहीं जुड़ेगा अकेले, ये आठ नहीं जुड़ेगा। ये वैसा घर है जहां पे सिर्फ फैमिली वाले रहते हैं, बैचलर अलाउ नहीं है, तो डबल डबल जो रहेंगे वही जुड़ेंगे। यानी आप ऐसे समझो, यहाँ पे थोड़ा सा <coughs> आठ यक्स का स्क्वायर, इसमें हम ऐसे आठ नहीं जोड़ सकते, जुड़ेगा ही नहीं है। हम्म? और दूसरी बात ये, अगर हम नौ पहले पा जा रहे हैं तो हम सोलह तक काहे जाएँगे? हम्म? हाँ, आप ऐसा कर सकते थे, आठ एक्स का स्क्वायर जोड़ सकते थे, ये पॉसिबल है, ऐसा आप कर सकते थे। लेकिन जब हमें इसमें यक्स का स्क्वायर जोड़ने से काम चल जा रहा तो हम आठ एक्स्ट्रा काहे जोड़ेंगे? ठीक है, आपका भी आंसर सही है, ऐसा हो सकता है अगर ऑप्शन में होता तो। क्वेश्चन नंबर कौन सा होगा? नाइन, इलेवन। चलो भैया ये बताइए कि <coughs> किसी त्रिभुज के क्षेत्रफल का सूत्र क्या होता है? किसी त्रिभुज के क्षेत्रफल का सूत्र क्या होता है? इसको आप ऊंचाई कर लीजिए, अच्छा लगेगा। ऊंचाई मीन्स हाइट, ऊंचाई। विशाल, गोविंद सिंह, प्रियंका कुमारी, किसी को कोई डाउट नहीं ना? बहुत अच्छा, चलिए ठीक है। किसी त्रिभुज के क्षेत्रफल का सूत्र जो होता है वो होता है वन अपान टू आधार into height. Option number A, eleven में कौन सा? ए नंबर। ट्वेल्व नंबर में आगे बढ़िए। और टॉपिक मुझे कुछ डिसाइड नहीं पूछना कहाँ कहाँ से, क्योंकि बहुत लंबा कहानी है, क्वेश्चन अगर आगे होता तो बढ़िया रहता। ये बताइए कि सबसे बड़ा अधिक कोण कितने अंश का होता है? सबसे बड़ा अधिक कोण कितने अंश का होता है? इसको इंग्लिश में ऑब्ट्यूस एंगल बोलते हैं।
सबसे बड़ा अधिक कोण, जल्दी करें सभी, जल्दबाजी नहीं, फटाफट। चल भाई ट्वेल्व नंबर में जवाब। चलें आगे, बढ़िया, ठीक है चलो। तो सबसे बड़ा जो अधिक कोण है साथियों वो होता है क्या, वन सेवन नाइन। जो लोग डी बता रहे हैं उन्हीं का सही है। एक सौ अस्सी वालों का मैं भ्रम दूर कर दूं, मैं भैया कहां से पढ़े हो? एक सौ अस्सी जो है अधिक कोण नहीं है, एक सौ अस्सी से छोटा होता अधिक कोण, ठीक है। बहुत से बच्चे एक सौ अस्सी बता रहे हैं, एक सौ अस्सी जो है वो अधिक कोण नहीं है, उससे छोटा होता है, उससे नीचे होते हैं अधिक कोण, उससे बड़े नहीं होते हैं, ठीक है। देखो ये चीज होता है अधिक कोण का, बता ही देता हूं मैं। अधिक कोण समकोण के बाद शुरू होता है, जहां तक मुझे पता है नाइन वन से लेके वन सेवन नाइन तक, यानी इसके बीच में जितने भी कोण आते हैं, नाइन्टी फाइव का हो गया, एक सौ पचास का हो गया, एक सौ पैंसठ हो गया, एक सौ सत्तर हो गया, एक सौ पचहत्तर हो गया, एक सौ पचपन हो गया, सब अधिक कोण है। लेकिन एक सौ उन्यासी के ऊपर अधिक कोण नहीं होता है। एक सौ अस्सी वाला ऋजु कोण होता है, स्ट्रेट एंगल कहते हैं इंग्लिश में, और उसके ऊपर बृहत कोण हो जाता है, अधिक कोण नहीं होता उसके ऊपर। तेरह नंबर बताओ, एक सौ इकसठ अंश के कोण का नाम बताइए, इसका नाम बताइए क्या होगा। जल्दी करें और फटाफट सभी साथी सेशन को लाइक करें। देखिए सिर्फ और सिर्फ उन्नीस बचा है शतक लगाने में, चलो फटाफट लाइक कर दो भाई। अधिक कोण इंग्लिश में ऑब्ट्यूस एंगल बोलते हैं, क्या बोलते हैं? Obtuse angle. Question number thirteen. आज हम आपकी ना एक नए अपने साथी से मुलाकात करवाने वाले हैं, देखना अभी अभी मेकअप वेकअप कर रही थोड़ा सा, अभी दिखाता हूं, आप सब लोग एक्साइटेड होंगे आखिर कौन है वो। अगर वो शर्मा जाएंगे तो यहाँ आएंगे भी नहीं, इसलिए आप लोग थोड़ा सा कुछ ज्यादा नहीं बोलना। चलो भाई अगला, इसका मान क्या होगा? दस, बारह, नौ, आठ।
एक्स बटा दो, एक्स बटा तीन बराबर दस, कितना आएगा? दिव्यांशी बिल्कुल सही है। हीना खातून, लक्ष्मी, प्रियंका, मोहम्मद हसन, वैकेंसी किस क्षेत्र में, किस डिपार्टमेंट में, नंबर पर संपर्क करिए। प्रज्ञा पांडे, फूलचंद्र, अरे नहीं मेरे दोस्त हैं यार, वो डीके सर हैं, इतना भी मजाक चलता है थोड़ा बहुत। आइए सर, आइए एक बार दर्शन दीजिए इन लोग को। आ, बहुत अच्छा, इसका आंसर क्या होगा? आप सभी समीकरण हल कर लेते हो ना? देखो ऐसे करेंगे क्रॉस मल्टीपल, तो ये हो जाएगा तीन एक्स प्लस इधर का गुणा करोगे दो एक्स, ऐसे इधर का करोगे तो दो तिहाई छः बराबर दस, तो तीन दो पाँच एक्स बराबर इनका क्रॉस मल्टीपल करोगे साठ, एक्स बराबर साठ बटा पाँच। चच्चा लोग डेली क्लास में आओगे तब समझ में आएगा, इसे हवा में ना आए। ये कोई रील नहीं है कि ऐसे ऐसे खिसका दिया तो ऐसे ऐसे हो गया बस खत्म, ऐसे नहीं होता इसमें। थर्टीन में बी वाला सही। फोर्टीन नंबर क्वेश्चन अगर हम पहले फिर लिख के रखे रहें तब तो अच्छा लगता है, सुंदर रहता है, हम्म, लेकिन अगर हम यही सामने लिखे ला करके तो थोड़ा सा टाइम लग जाता है। लेकिन हम कहीं से नकल वकल करने को पाई जाए ना तो जल्दी जल्दी लिख देते हैं, दिमाग ना लगाना पड़े। दस गुणा तीन, अरे मैं मजाक में बोला सर, आपके शर्मा गए, कहें ऐसे बोल दिया बेइज्जती करवा दिया, नहीं आएंगे सामने। हाँ तो इसका मान क्या होगा? Anyone? Thirty five, thirty seven, thirty eight and thirty nine. चलिए जल्दी फास्ट। कुछ लोग सोच रहे होंगे पता नहीं कहाँ से ला ला लिख दे रहा है। इसमें कितने नए बच्चे हैं जो पहली बार आज क्लास में आए हैं? ईमानदारी से हाथ उठाइए। BASIC MATHS के बहुत से छात्र हमारे साथी हैं इच्छुक अभ्यर्थी, इसीलिए ये क्लास चल रही है, बाकी DELED वाली क्लास नहीं चल रही है।
एक चीज और जान लो सभी लोग, ये क्लास सिर्फ और सिर्फ आप यूट्यूब पे लाइव देख सकते हैं। लाइव एंड होने के बाद इसके सारे वीडियो यूट्यूब पे नहीं मिलेंगे, बीच बीच के कुछ पार्ट आपको मिल जाएंगे बस। और ये बैच हम आपको पूरा फ्री पढ़ाएंगे। जो बच्चे पाँच पाँच सौ रुपये या हज़ार रुपये जमा करके भी लिए हैं ना, वो सारा चीज़ इसमें पढ़ाएंगे। बस आपको डेली लाइव आना है, लाइव नहीं आओगे इसके रिकॉर्डेड वीडियो यूट्यूब पे नहीं मिलेंगे। एक चीज़ और जान लीजिए, लेकिन उसके साथ में क्या कि अगर आप डेली आते हैं किसी कारणवश इमरजेंसी में आपका क्लास छूट जाता है तो हमारे पास ऑप्शन है, आप अपना ईमेल आईडी हमें व्हाट्सएप पे भेजिए, हम आपको क्लास का एक्सेस दे देंगे, वो क्लास आपके ईमेल के माध्यम से आपको दिखेगा प्राइवेट ग्रुप, ठीक है। तो बिल्कुल सुरक्षित हैं आप, यहाँ पे फ्री पढ़ सकते हैं। महीने में पांच क्लास आप छोड़ सकते हैं, उसको हम भेजेंगे आपको, पांच पांच छूट रहेगी आपको, उससे ज़्यादा नहीं। अगर आपने उससे ज़्यादा गड़बड़ किया तो ख़त्म, फिर नहीं मिलेगा। इस बैच में होगी कम से कम अस्सी नब्बे क्लास। तो कितने क्वेश्चन हो गए थे अब तक, एक नजर डालिए पीछे। फोर्टीन नंबर, इसका सही जवाब है अड़तीस। चौदह में सी वाला सही है। कितने लोगों के ना समझ में आओ भैया, सी वाला सही है, कितने लोग नहीं समझे थे। फोर्टीन नंबर में कोनो बताया ही नहीं था, सब शर्मा रहे थे। हम्म देखो मैं बताता हूं तुम्हें, ये माइनस है तो माइनस ऐसे रहने दो, चौदह में से इसको घटा लो भैया, माइनस का तेरह आएगा। हाँ धन ये तीस माइनस पाँच, सही तो होना चाहिए, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, प्लस प्लस जोड़ लो, तिरालीस माइनस पाँच। का भाई लोग बुझान कि ना बुझान? बुझाएगा ना, बुझाए बुझाए बुझाए, धीरे धीरे। पंद्रह नंबर क्वेश्चन पे आगे बढ़िए, आइए पंद्रह नंबर पे आगे बढ़िए। नीचे स्क्रीन पर मोबाइल नंबर चल रहा है, नीचे धीरे धीरे देखिए डोल रहा है। जिनको कोई प्रकार की इंक्वायरी है उस पर मैसेज करें या दिन में फ़ोन कॉल करें।
रेक्टेंगल किसे कहते हैं जानते हैं आप? हम्म, रेक्टेंगल किसे कहते हैं बताइए। निम्न में अभाज्य संख्या है। बहुत बार पूछा हूं ये सवाल और हर बार तुम गड़बड़ा जाते हो, बिल्कुल ऑनलाइन वाली मोहब्बत की तरह फंस जाते हो। देखो कैसे बताता हूं अभी विस्तार से, आओ। अभाज्य संख्या कौन है? एक सौ दो, एक सौ दो के बाद सत्रह, हम्म, नब्बे और सतासी, और बी और डी दोनों ऑप्शन सही है। बी और डी का मतलब एक सौ सत्रह भी और सतासी भी दोनों। बताइए पंद्रह वाले में जवाब दीजिए। विशाल यादव, रुचि मौर्य, प्रज्ञा, जल्दी करें। फूल चंद्रा भैया बताओ, लखन करण कितना आई हो? देखिए मुझे पता था कि अक्सर लोग धोखा खाएंगे, अक्सर ये वही लोग हैं जो प्यार मोहब्बत में धोखा खाते हैं। जैसे देखिए हमारे सर भी बैठे हैं, अरे हम खुद खड़े हैं, हम भी खाए हैं, उसमें कौन सी बड़ी बात है। इंसान धोखा खाने से ही सीखता है, ठीक है। बातों से ही नहीं समझ में आती है जिंदगी, कुछ हादसे भी जरूरी है जिंदगी जीने के लिए। देखिए धोखा खाने का यहाँ मतलब मैं क्यों बताया, आ, इसको मैं उससे कंपेयर क्यों कर रहा हूँ आप लोगों के पहला पहला प्यार से, पता है? क्योंकि उसमें भी जब पहला पहला रहता है ना तो ज़्यादा कुछ आदमी पूछता जानता नहीं है कि बाबू मेरा गुस्सा हो जाएगा ज़्यादा अगर मैं इसके कुछ खिलाफ करूंगा तो या करूंगी तो। तो जो तू कहे बस वही सही है, तेरे बिन तो कुछ भी नहीं है। और बाद में हकीकत पता चलने के बाद फिर कुछ ज़्यादा गड़बड़ हो जाता है, फिर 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 मतलब जानी रहो आगे क्या ही बताऊं, चलो छोड़ो जाने दो। तो वैसे इनका क्या कनेक्शन है इसमें, वही है कि पहला पहला देखा और लगा कि वो क्या है, अभाज्य है। देखने पर जो चीज़ आपको महसूस होती है वास्तव में वो सही होती नहीं है। ऐसे मैंने इसलिए आपको उस प्यार से मतलब कंपेयर किया। उसमें क्या होता है, लोग देखबे तो करते हैं, देखने में अच्छा लगा, बाकी आप समझ ही सकते हो, इतना बड़े हो, कुछ नहीं कहना ज़्यादा, ठीक है। तो देखने पे ये अभाज्य भाज्य पता नहीं चलती है, उसको महसूस करना पड़ता है। पहले इस्तेमाल करें फिर विश्वास करें। आइए इस्तेमाल करके दिखाते हैं कैसे। देखो इधर साइड में, इसको ज्यादातर लोग अभाज्य बताते हैं क्योंकि देखने पे ही अभाज्य लगती है, लेकिन ऐसा है नहीं। इसका फैक्टर करेंगे वन, और फिर अगर आप इसे तीन से भाग करिए तो तीन से भी ये डिवाइड हो जाएगी। भाग करके देखिए, तीन से भाग करिए, तीन दूना छः, तीन नौ सत्ताईस, उनतीस आएगा। यानी ये उनतीस से भी डिवाइड है और फताफी तो खुद अपने से डिवाइड है ही, तो इसके जब चार फैक्टर हैं तो ये अभाज्य तो है नहीं। हम्म, अभाज्य तो है नहीं, यानी ये संख्या क्या है, वन से भी डिवाइड है, खुद से भी डिवाइड है, बाकी दो जगह और भी दो संख्या फिर डिवाइड है। अभाज्य संख्या की परिभाषा होती है कि वो संख्या वन से डिवाइड हो, बाकी खुद से हो, बाकी और किसी से ना हो। समझ रहे हो? जैसे हम लोग के देश समाज में होता नहीं शादियों में क्या कि किसी भी एक रिलेशन में एक शादी में दो इंसान होते हैं, दो कपल है ना, अगर एक एक्स्ट्रा हो गया तो वो अवैध माना जाता है। तो वैसे क्या यहाँ पे दो ठीक एक्स्ट्रा है, समझ रहे हो कि नहीं? तो ये भाज्य वाला जो संबंध है उसको ये वैध नहीं साबित करते, ये दोनों एक्स्ट्रा है। तो ये क्या है, अभाज्य संख्या नहीं है, तो ये अभाज्य है नहीं भैया, तो ये वाला ऑप्शन तो गलत है, और जो लोग इसको बता रहे थे ये भी गलत है। तो फिर सही कौन सा है? इंग्लिश में इनको prime number and composite number बोलते हैं। अभाज्य मीन्स, सॉरी प्राइम में तो बोलते हैं ना, हाँ प्राइम नंबर बोलते हैं, ठीक है। तो ये अभाज्य है क्या, कितने किससे डिवाइड होगा? हम्म, देखो धोखा क्या महाधोखा हो गया, इसमें एक और ही अभाज्य नहीं है, दो से तो डिवाइड है नहीं है, तीन से चेक करो, ऐसी संख्या तीन से विभाजित होती है जिनके अंकों का योगफल तीन से डिवाइड होता है। इनके अंकों का योगफल करिए एक एक दो सात नौ, मतलब ये भी तीन से डिवाइड है, इसमें कोई भी अभाज्य नहीं थी। देख लो, चले थे ढेर सारी उम्मीद लेके ना, सब गड़बड़ हो गया ना। एक भी संख्या इसमें जो है अभाज्य नहीं है, सारी संख्याएं भाज्य हैं। तो कौन कौन सही आंसर दिया था? देखिए पूजा शुक्ला कह रही है कि मेरा आंसर सही दिया है, मोहम्मद हसन भी बता रहे हैं 117 है अब, ठीक है ठीक है 117। कंफ्यूजन इसीलिए करवा रहे थे आप लोगों को कि आप लोग थोड़ा तो समझो। हम्म, दूसरी बार धोखा हुआ ना, धोखा बात याद आई इससे एक चीज और, अगर इंसान जिंदगी में एक बार धोखा खाता है ना तो धोखा देने वाले की गलती है, और अगर दोबारा फिर वहीं उसी चीज से उसी दशा में उसी कंडीशन में धोखा खाया तो फिर धोखा खाने वाले की गलती है, नालायक है, मूर्ख। बिल्कुल सही, यस सर। आइए आप आइए, दर्शन दीजिए, आइए। हम्म, आइए। अब क्या पकड़ के लेके आऊं, गोदी में उठा के? क्या गोदी में लेके आऊं क्या इनको? मेकअप वेकअप कर लिए, रुको लेके आता हूँ। लड़के बहुत मोटिवेट होंगे, उत्साहित होंगे, देखिए अभी क्या चीज निकाल के दिखाते हैं सर। आइए जल्दी आइए।
शर्मा रहे हैं, अभी नहीं आ रहे हैं, अभी देखिए आते हैं। चलो भाई अगला एक आध क्वेश्चन और बताते हैं, तब तक आइए आप यहाँ खड़े होइए, थोड़ा देखिए ऐसे झांकिए, देखिए कैसे दिख रहे हैं आप, आइए। हम तो मुंह भी नहीं धुले हैं, आप तो कम से कम चमकाए हैं, थोड़ा सा अच्छा लग रहे हैं।
बताएंगे।
आ, तो एक और ये बताइए कि सेवन अपान थ्री व फाइव अपान नाइन में कौन बड़ा है? <coughs> कौन बड़ा है? इसको अगर हम P से नाम दें, इसको Q से, तो बताइए P और Q में कौन बड़ा है? चलो भाई <coughs> जल्दी करें, बहुत जल्दी करें इसको, तो एक नजर में इनको पकड़ के लेके आता हूँ, ढकेल के पीछे से तो आएंगे, रुकिए। चलिए
राधे राधे भाई लोग।
तुम्हारी आवाज नहीं जाएगी, मैं ले आऊं, लीजिए। तो ये है हमारे दिनेश सर, और ये भगवान से दुआ करिए कि दोबारा फिर नजर आए यहाँ, नहीं तो देखिए पता नहीं कहाँ जाने वाले हैं। आवाज आ रही? ये बहुत अच्छा ganit पढ़ाते हैं, आप इनको एक बार देखिए तो, लेकिन इनसे ganit नहीं पढ़वाएंगे, ये कुछ एक्स्ट्रा सब्जेक्ट आपको पढ़ाएंगे जिसमें मजा आएगा। बोलिए, देखिए तो पीछे बचा के रखिए, नहीं गिर जाएगा कपड़े।
हाँ राधे राधे भाई लोग, आवाज़ जा रही है आप लोग के पास में?
हम्म, जा रही, पूरा जा रही, वो सिग्नल दिख रहा है ना।
अच्छा अच्छा, बताइए सर अच्छे लग रहे हैं कि हम अच्छे लग रहे हैं जो बता रहे थे मोड़ <laughs> मेकअप करके आ रहे हैं, बताइए। मेरे तो साफ तो यही दिख रहे हैं।
अरे क्वेश्चन दीजिए आगे पहले,
<laughs>
पहले क्वेश्चन दीजिए, अच्छे लगेंगे बाद में। दिख रहा है ना?
आज सर से एक क्वेश्चन लगवाते हैं, देखिए लगा पाते हैं कि नहीं, आप लोग से लगवाते रहते हैं हमेशा।
नहीं हम लगवाएंगे नहीं आपका क्वेश्चन बिल्कुल भी। चलिए अगला, इसको यहाँ से नेक्स्ट करिएगा या वहाँ रिमोट से।
<clears throat> इरेज करें,
हम्म, तो रखिए, तो इरेज मत करिए, चेंज करिए।
एक क्वेश्चन लगाइए सर, आइए आप। <laughs>
छोटा छोटा क्वेश्चन, ये BASIC MATHS वाले हैं, ये ना भूलना।
इसका आंसर बताइए आप लोग।
तो नंबर डालोगे? हाँ।
सत्रह होगा, कमेंट इसमें कहाँ रहा?
कमेंट मत देखो।
हाँ इसका आंसर बताइए आप लोग, एक क्वेश्चन और दे रहे हैं हम आपको।
<laughs>
<laughs> क्या कह रही? आंसर बताएंगे तभी तो आगे बताएंगे हम।
आंसर लिखो ऑप्शन तो यार इतना बड़ा आंसर कैसे लिखेंगे लड़के?
इसके लिए ऑप्शन है आपके पास।
बहुत जल्दी करिए एक क्वेश्चन में आ रहा हूँ तो भाग जाएँगे जा रहे भाग जाएँगे।
अच्छा, आइए आप लोग को हम इसको बताते हैं कैसे लगाएंगे। एज कैसे हो गई? अच्छा, ये वाला एक क्वेश्चन बेसिक जो होता है आप लोग को सर बताए होंगे, जो होता है जैसे दोनों नंबर पे अगर बार होता है तो सर ऐसे लेते हैं बत्तीस अपान जितने अंक पे बार रहता है उतने नीचे नाइन रख देते हैं। लेकिन इसमें एक अलग नंबर ऐड हुआ है जिसमें चार है, जिस पे बार उसके ऊपर दिया नहीं गया है। तो इसको आप ऐसे लगाएंगे, इसको चार सौ बत्तीस पूरा लिखेंगे और माइनस में इस नंबर को करेंगे। यहाँ पे डबल नाइन है, डबल नाइन लेंगे। एक चार है जिसके ऊपर बार नहीं है उसको जीरो ले लेंगे। अब इसको सॉल्व कर लेंगे, बत्तीस से चार जाएगा कितना होगा, सॉरी बारह से चार जाएगा आपका आठ बच जाएगा। ये आपका आंसर होगा।
धन्यवाद।
<laughs>
क्या बताऊँ क्वेश्चन लिखना
ये ज़्यादा बड़ा थोड़ी ना है, लगा थोड़ी ना है, केवल लग रहा है ज़्यादा बड़ा है।
बच्चों को समझ में आना चाहिए ना अभी इस टाइप को बताए ना।
अच्छा,
और अगले नेक्स्ट पेज पर पहुंचे यार रिमोट छोड़ ठीक है बात
एक, एक क्वेश्चन इस पर लगाइए, आप लोग लगा दीजिए, उसके बाद सर आके पढ़ाएंगे आप लोग को।
पतला पतला लिखो।
ये आपका हो गया,
छोटा तो लिखो एकदम।
इसका आंसर आप लोग बता दीजिए। कॉपी में लगा के बैठिए, ऐसे थोड़े ना बैठेंगे, क्लास ले रहे होंगे आप लोग। मैथ पढ़ रहे हैं, जीएस थोड़ी ना पढ़ रहे हैं।
पढ़ लो काफी। कमेंट देखने बोलता क्या नहीं?
कमेंट में दीपक जी हैं और सब बच्चियां हैं जो कि
लड़की के नाम तुम बोलो कि नहीं? कसम खाए हो।
लड़कियां क्या बोलूं अब।
चलो आओ, हो गया तुम्हारा खत्म।
इसको लगाइए आप देखिए। आइए सर पढ़ाइए आप।
तो देखिए भाई दिनेश सर का टाइम ओवर हो गया। ये बहुत बड़ा बड़ा क्वेश्चन लगवा रहे हैं, आप लोग नहीं लगा पा रहे हो, हमको भी नहीं आएगा, तो ये सब सवाल हम लोग नहीं करते हैं ना, छोटे बच्चे हैं। आ, बार वाले क्वेश्चन, पहली बात तो DELED में ये है नहीं, और BASIC maths में मैंने इसको पढ़ाया है ट्रिक में। इसका बेसिक में कैसे करते हैं जानते हो कि नहीं? बताया था ना, इसको एक्स के बराबर मानते हैं, जो कैसे निकालते हैं, तो जो बता रहे हैं ट्रिक वाला होता है वो, ठीक है। रिमोट दीजिए। नहीं नहीं, ये लड़कियों का नाम नहीं लेते हैं, इसीलिए नहीं बोल रहे थे कमेंट। कह रहे हैं दीपक जी हैं, बाकी सब लड़कियां हैं, क्या नाम बोले, इनको थोड़ी दिक्कत होती है। तो देखिए इसमें जो है, जैसे ये क्वेश्चन लगवाएं सेम टू सेम ये भी है। यहाँ पे देखिए, ध्यान दीजिए, इससे कंपेयर करिए क्या है। इससे अगर आप कंपेयर करिए तो दो संख्या पे बार लगा है, एक संख्या पे नहीं लगा है। तो टोटल संख्या में से जिस पे बार नहीं लगा उसको घटा देते हैं, और जितनी संख्या पे बार लगा उतनी बार नौ बढ़ा देते हैं बस, ठीक है। और फिर जितनी संख्या पे बार नहीं लगा नीचे उतना जीरो बढ़ा देते हैं। चलिए आगे बढ़े। तो आप ये बताइए, छोड़िए ये सब क्वेश्चन, ये सब क्वेश्चन हम बताने लगेंगे तो आप लोग को मजा नहीं आएगा। हम वो पढ़ाते हैं जो मजा आए आप लोगों को, है ना, मजा आनी चाहिए। DELED वाले बच्चे हैं, BASIC maths सीखने वाले हैं। तो ये बताइए इनमें सजातीय कौन है? सजातीय व्यंजक, लाइक टर्म्स, लाइक टर्म्स बताइए। पहला ए वाला है seven y square x square और तीन एक्स स्क्वायर, एक बटा तीन x y square x y square minus नौ y square x. Like terms बताइए फटाफट, सजातीय व्यंजक कौन है इसमें? क्वेश्चन नंबर यहाँ सोलह या सत्रह कुछ भी लिख लीजिए, पता नहीं कितना नंबर डाल दिए थे पहले ही एक्स्ट्रा में, सत्रह जान लीजिए। चलो जल्दी करें फटाफट। हम्म छोड़िए, जाने दीजिए। चलिए बहुत अच्छा, वेरी गुड फूलचंद्र जी बहुत अच्छे, पंकज कुमार, प्रतीक्षा, अंजलि और अनुज, अंजू, शोभित, नेहा, प्रिया, गीता, रुचि, विकास, सबके कमेंट आ रहे हैं। कमेंट करिए सत्रह ए, सत्रह बी या सत्रह सी, क्या कह रहे हो आप?
सत्रह ए, सत्रह बी या सत्रह सी? वैसे वन नाइफ नंबर है कह रहे हैं, फिलहाल सत्रह लिख दो अभी के लिए। क्या कह रहे हो? Don't disturb. आगे चले नेक्स्ट। बहुत अच्छा। देखिए सजातीय पद क्या होता है साथियों, आ, सबसे पहले उनके जो चर पद होते हैं, वेरिएबल सेम होने चाहिए एंड पावर सेम होनी चाहिए, बस वेरिएबल एंड पावर सेम होनी चाहिए, बाकी माइनस प्लस हो, गिनती कुछ भी हो, उससे कोनो मतलब नहीं, ठीक है। जैसे देखो इसमें वेरिएबल क्या है, वाई, वेरिएबल को ही तो चर बोलते हैं ना, चर पद, इसमें एक्स, इसमें एक्स, वेरिएबल ही सेम नहीं है, जाति ही समान नहीं है, पावर तो बाद में देखना, इसको मैं समझाया नहीं था इसमें। आजकल देखिए हमारे देश में ही पूरे चल रहा है जाति वाला माहौल, कुछ देशों में तो जातिगत जनगणना भी हो रही है, है ना। तो कम से कम इतना तो समझो, जहां पर यक्स वाई है ये क्या है, एक एक जाति समझो, ये अलग अलग जाति के हैं, ठीक है। जितने वाई वाई जितने पद होंगे वो एक जाति के हैं, यक्स यक्स एक जाति के हैं, बी बी वाले एक जाति के हैं, ए ए एक जाति के हैं, ऐसा मान के चलो, ठीक है। तो पहली बात उनकी जाति समान होनी चाहिए। जैसे इसको फॉर एग्जांपल आप लोगों को मैं अधिकतर शादी विवाह वाले जोड़ के दिखाता हूँ, क्योंकि आप लोग समझते ज्यादा हैं उस टॉपिक को। तो आजकल जो हमारे देश समाज में सामाजिक नियम है वो क्या है कि दो लड़की लड़के की अगर शादी होनी है तो जाति और धर्म समान होना चाहिए। बाकी अगर दस साल का भी अंतर है, लड़का सरकारी नौकरी वाला चपरासी भी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं, हम्म, है ना, यही मान्यता है ना। आ, मैं ऐसा बता क्यों रहा हूँ समझिए, चर समान होना चाहिए, फिर पावर सेम होनी चाहिए, पावर सेम। अगर दूसरे कंडीशन उसमें बात करें तो कोई एक रिक्शा चलाने वाले का घर में ऐसा रिश्ता कोई नहीं करेगा, दूसरा अगर उधर का पक्ष कोई एमएलए या एमपी है, मुख्यमंत्री है, आईएएस पीसीएस है, कभी नहीं ना। पावर सेम होनी चाहिए, इक्वल समथिंग लगभग में ना। तो पावर का मतलब घात भी सेम होनी चाहिए, घात सेम है इसमें लेकिन चर सेम नहीं है, तो ये है नहीं। इसमें देखिए चर तो सेम है सब में, वाई एक्स वाई एक्स या एक्स वाई है, यक्स की पावर वन है, इसमें भी यक्स की वन है, इसमें भी यक्स की वन है, सही है, दो क्वालिटी टेस्ट पास। वाई की पावर टू है, इसमें भी टू है, इसमें भी टू है, भाई साहब पकड़ लो इनको, हो गया आंसर बी वाला। अच्छा क्या सी वाला भी सही है क्या? आओ देखें, इसमें जेड है, इसमें और कहीं जेड नहीं है, कैंसिल, चर सेम नहीं है, इसे कोनो मतलब है नहीं है। तो ये होता है सजातीय पद, जिनको लाइक टर्म्स बोलते हैं। इसमें अधिकतर बच्चे भाग जाएंगे क्योंकि इसमें मजा नहीं आएगी। अब मजा वाला सवाल देखो, मजा जिसमें आती है, हमें पता है तुम्हें मजा किसमें आती है। चलो बताइए, संख्या आ, इतना रख लो का पच्चीस परसेंट, बताओ इसमें मजा आएगी। ये हुआ ना मजेदार सवाल। चलो बताओ कितना आएगा।
बताइए फिर, जल्दी बताइए। कितना आएगा? कितना आएगा? पचास और अठारह। अड़सठ हो सकता है क्या? अट्ठावन हो सकता है क्या? एक ही लिख दो नॉन ऑफ़ दी जिनमें से कोई नहीं। बहुत जल्दी करें क्वेश्चन नंबर 18 में 18 ए 18 बी 18 सी इस तरीके के जवाब देंगे फटाफट फटाफट, जल्दी जल्दी। हसन साहब DELED की क्लासें अभी PVR Study ऐप में चल रही हैं। यूट्यूब पर दिवाली तक कोई क्लास नहीं चलेगी DELED वालों के लिए, क्योंकि आप लोग क्लास को लाइक शेयर करते नहीं DELED वाले, तो यहाँ पे दर्द होता है, अंदर में तकलीफ होती है। हाँ, BASIC maths का चलता रहेगा, हम कोशिश करेंगे BASIC maths के वीडियो रोज आएंगे, दिवाली के दिन भी आएंगे। देखिए त्योहार अपनी जगह है, वो चीजें अपनी जगह है। पंद्रह मिनट एक घंटा पढ़ लोगे तो क्या जाता है। अब वो उम्र नहीं रही साहब दिवाली वाली मनाने की अपनी, ठीक है, मनाया जाता है बस वो अलग बात है, है ना। अच्छा आप सोचो खुद सब लोग जब छोटे थे, कक्षा पाँच छः में पढ़ते थे, तीन चार में, हमें जहां तक याद है एक रील टाइप का एक पटाखा आता था, वो उसको जहां ऐसे पत्थर उत्थर पर रगड़ो चिट्ट चिट्ट बोलता था। उसको खरीदने के लिए भी अगर दो रुपए मिल जाते थे ना, जो खुशी मिलती थी, आज अगर जाके लग्जरी कार भी खरीद ले आओ तो वो खुशी नहीं आएगी। समझ रहे हो कि नहीं? टाइम होता हर चीज़ का। तो मुझे नहीं लगता कि DELED वाले, बीएड वाले या ये सब जो हैं दिवाली या पटाखा फोड़ने में इतने व्यस्त होंगे, बिल्कुल नहीं। पटाखा खुद बन चुके हैं अब, वो उम्र जा चुकी है ना, अब खुद चारों तरफ से लोग फोड़ रहे हैं। तो मेरा मतलब ये कि वीडियो आते रहेंगे और आपको देखना भी है, देखना भी है आपको, वीडियो आते रहेंगे। 290 का 25 से क्या करेंगे, गुणा करेंगे, 100 से भाग करेंगे तो 25 चौका 100, 4 से 290 को भाग करेंगे, 290 को 4 से भाग करेंगे तो 4 छंग 24, 4 सत्ते अट्ठाईस भी तो जा सकता है यार, 4 सत्ते अट्ठाईस, दशमलव में आएगा समथिंग, डी वाला सही होगा यार। कौन सा डी वाला सही होगा ना? बिल्कुल सही, ठीक है, डी वाला सही होगा। ये जा नहीं रहा पूरा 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 नहीं जा रहा है। ऐसे देखो आ, अब चार दूना आठ, दशमलव बढ़ाओगे 72.5 आएगा, ये वाला सही है, 72.5 आएगा, यानी साढ़े बहत्तर। कितना है भैया? साढ़े बहत्तर आएगा।
आगे चलें। देखिए, एक बार में एक लाइन में सुन लीजिए। बहुत से बच्चे रिक्वेस्ट करते हैं, सर DELED सेकंड सेमेस्टर चलाओ, सर DELED फर्स्ट सेमेस्टर चलाओ। आपको पता है, अगर दर्शक नहीं आते तो मज़ा नहीं आती। मज़ा ना आने का पीछे और भी वजह है। सीधा सीधा अगर कड़वे शब्द में सीधी लाइन बोलूं, जो लोग झूठ बोलते हैं उसको छुपा के हटा के, तो पैसा नहीं मिलता है। बिजली का बिल, यहाँ रूम का रेंट, आपके लिए सहयोग करने वाले जो टीम है उनकी सैलरी, और ये मैंने कम से कम साढ़े सात लाख का सेटअप बनाया है, ठीक है। हमारे यहाँ कोई लोकल फर्जी डिवाइस नहीं लगे उस तरीके के। मैंने कई प्रोडक्ट आप आईपैड से लेके आईफोन या मैकबुक देखेंगे तो सब अच्छे ब्रांड के हैं। ये पैनल भी अच्छा क्वालिटी का है। तो इन सब का हमें ईएमआई भी देना पड़ता है। तो यूट्यूब पर बहुत ज़्यादा क्लास इसलिए नहीं हो पाती है। अधिकतर क्लासें हम ऐप में चलाते हैं। जैसे ये सब कंप्लीट होता, हमारी कोशिश है यूट्यूब पर फ्री चलाएंगे, क्योंकि हमारे एक्टिव स्टूडेंट नहीं है, बहुत कम है, लेकिन फ्री वाले बहुत, मतलब फ्री वाले बहुत कम है, जो है वो सब पेड करके पढ़ने वाले। तो चलें आगे। और अगर अपनी आप एक क्वालिटी बना के रखेंगे तो लोग कुछ भी कीमत चुकाने को तैयार हैं। आप सीखिए एप्पल से, एप्पल आईफोन का भी देखिए फिफ्टीन आ गया, डेढ़ डेढ़ लाख दो दो लाख का भी लोग खरीद लेते हैं। वहीं तुम्हें क्या लगता है कि ये जो सैमसंग और रियलमी वीवो इनके सबके फ़ोन आते हैं आठ आठ हज़ार सात सात हज़ार के, इससे कम कमाई थोड़ी होती है उसकी? नहीं होती, इसका कई गुना ज़्यादा होती है। अरे ये लोग अगर सौ बेचेंगे वो दो बेचेगा बराबर, समझ रहे हो कि नहीं? तो है ना अंतर? तो बस इतनी सी बात है। इसीलिए DELED वाला नहीं चल रहा है, चलाएंगे, कोशिश करेंगे, टाइम निकाल रहे हैं, लेकिन अभी नहीं चल रहा है। तो वही चीज़ है। आइए आगे बढ़ते हैं। फिलहाल आप लोग ये बताओ कि अनुपात समानुपात पढ़े हो कि नहीं? अनुपात समानुपात पढ़े हो? एक बहुत सी छोटा सा सवाल है, अगर कहो तो लिख दूं मैं, DELED में आया था। यक्स धन दो बराबर एक का मान क्या आएगा? एनीवन कोई कुछ कहना चाहता है तो बताओ क्या आएगा। चलो इसको चार्ज में लगा दीजिए, लीजिए। हम्म बताइए। DELED वालों के लिए मैं अभी एक काम करता हूं, जो मेरे पास रिकॉर्डेड वीडियो है फाइल में, उसको मैं लाइव कर देता हूं अभी ट्वेंटी फोर इंटू सेवन के लिए, हमेशा के लिए, दो तीन दिन के लिए, जब तक दिवाली का छुट्टी उट्टी है। सही रहेगा? आप लोग क्लास को लाइक शेयर करना फटाफट, ढेर सारी संख्या में, देखिए मजा आएगा। आइए ये बताइए कि संख्या पच्चीस ये 200 की कितना परसेंट है? जो 25 है वो 200 की कितना परसेंट है? पहला 8 परसेंट है, 50 परसेंट है, 40 परसेंट है, या फिर नॉन ऑफ दीज, इसमें से ये कुछ भी नहीं है। हम्म जल्दी करें, जल्दबाजी नहीं। कुसुम सोनकर, वेरी गुड, बहुत अच्छे, ठीक है। देखिए जो भी DELED के छात्र हैं बार बार कमेंट कर रहे हैं, डिस्टर्ब मैं क्या ही कहूँ, बाद में बात करते हैं, पहले बाद में, पहले क्वेश्चन कर लेते हैं फिर बाद में बात करते हैं। आइए अभी सभी लास्ट में बात करना, रुकना बस, मैं 10-15 मिनट बाद आपसे बात करता हूँ। DELED वालों का मैं बिल्कुल पूरा सम्मान के साथ बताता हूँ उनको। चलो भैया इनको हल करो, कैसे हुए? कहना संख्या 200 का जो है कितना परसेंट 25 है। जैसे कहें संख्या 200 का कितना परसेंट 100 है, तो 100 200 का आधा है यानी 50 परसेंट है। हाँ? देखो फिर माना कि 200 का यक्स परसेंट क्या है, 25 है मान लो, तो 200 गुणा यक्स परसेंट हटाओगे 100 से भाग बराबर 25, सही है। हम्म जीरो जीरो निपट गया, क्या आया दो यक्स बटा एक बराबर पच्चीस। तिरछा गुणा होगा तो दो यक्स बराबर पच्चीस, तो यक्स बराबर कितना होगा पच्चीस बटा दो यानी साढ़े बारह, कितना होगा साढ़े बारह परसेंट, कितना साढ़े बारह परसेंट। अच्छा जिनको लग रहा है कि ये सही है कि गलत है, इसको आंसर भी निकाल के तुम्हें दिखा देता हूं। देखो आइए, अगर ये गलत है तो आंसर नहीं आएगा। 200 का साढ़े बारह परसेंट निकालो, पच्चीस आना चाहिए। साढ़े बारह परसेंट निकालिए, पच्चीस आएगा तो सही है, नहीं तो गलत है। तो का मतलब गुणा साढ़े बारह को ऐसे लिखेंगे, हटाएंगे, परसेंटेज सौ से भाग करेंगे, दो जीरो फिर दो जीरो निपट जाएगा, दो से गुणा करोगे साढ़े बारह को तो बारह दूना चौबीस यानी पच्चीस, है ना सही, कोनो दिक्कत नहीं।
किसी को कोई दिक्कत, एनी डाउट, एनी परेशानी नहीं ना? एक घंटा से ज़्यादा बड़ी क्लास चलाने का मुझे नहीं लगता कोई मतलब है, क्योंकि बाद में तो कोई देखता है नहीं। हम्म अच्छा एक बात बताओ, आ, हर दिन मैं बताता हूँ, आप ही आज बता दो। ये बता भैया कि 98 का स्क्वायर क्या होगा, बहुत जल्दी से बताइए, पाँच सेकंड में कितना होगा बताइए। बहत्तर बहत्तर कितना होगा जानते हो? एक सौ चौवालीस और अट्ठाईस चौंसठ का चार, एक सौ चौवालीस छः, एक सौ पचास हासिल पंद्रह, नौ नौ इक्यासी, इक्यासी दस इक्यानवे, इक्यानवे चार कितना, पंचानवे कितना आएगा क्या? शायद में भी कितना आएगा। आइए देखते हैं इसको एक ट्रिक से बताएं क्या ट्रिक है। हम आपको दो अंकों की संख्याओं का आपस में गुणा करने की ट्रिक बता चुके हैं। देखिए प्रैक्टिस होने के बाद आगे बढ़ जाएगा। पहले क्या करते हैं साथी मेरे, इन संख्याओं का अंतिम अंतिम अंक का गुणा करते हैं। तो आठ अठाई चौसठ का चार हासिल आया कितना, छः। अब इनका क्रॉस मल्टीपल करते हैं, आठ नौ बहत्तर और इधर आठ नौ बहत्तर, तो बहत्तर को बहत्तर में जोड़ेंगे, चार सात सात चौदह, एक सौ चौवालीस और छः आएगा डेढ़ सौ, डेढ़ सौ का जीरो हासिल आया पंद्रह, और फिर नौ का नौ में नौ नौ इक्यासी, इक्यासी में पंद्रह जोड़ो, पाँच एक छः आठ एक नौ छियानवे। सही तो है यार, थोड़ा सा मिस्टेक हुआ था इसमें हासिल में। देखिए इंटरेस्ट ना धीरे धीरे एक घंटे के बाद लोगों का कम हो जाता, थक जाते हैं। तो ganit है, एक घंटे से ज़्यादा नहीं। ट्रिक समझ में आई कि नहीं एक बार हाँ बोल दें। क्या करना है समझ लीजिए। पहले आपको लास्ट लास्ट की संख्या का गुणा करना है, फिर जो हासिल आएगा वैसे उसको समझ लेना है, यानी अंतिम अंक यहाँ लिख देना, फिर हासिल जो आएगा लिख देंगे। जैसे आठ चौसठ हुआ, चौसठ का चार हासिल आया छः, यहाँ हासिल लिख दिया। फिर इनका क्रॉस मल्टीपल ऐसे करोगे, ऐसे जो आएगा दोनों को जोड़ देंगे, जोड़ने के बाद हासिल उसमें जोड़ लेंगे। मैंने ऐसा किया आया एक सौ पचास, एक सौ पचास का जीरो हासिल आया पंद्रह। अब इधर का ऐसे गुणा कर लेंगे, बस आसान होता है ये, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। लक्ष्मी देवी आया समझ में, सभी को समझ में आया? तो आ, दस बजे DELED वाले बच्चे यूट्यूब पे खोजते हैं हमें, तो चलो कुछ देर और क्लास चला लेते हैं, नहीं तो DELED वाले बच्चे आते हैं खोजते हैं तो कहेंगे आज काहे को नहीं चल रहा है। हम्म चल भैया क्वेश्चन नंबर मान लीजिए बीस मैंने लिख दिया, लिखिए। संख्या पंद्रह का अपवर्त मीन्स मल्टीपल है, मल्टीपल पहला तीन है, दूसरा पंद्रह है, तीसरा पांच है या जीरो है। जीरो मत लिखो यहाँ, नहीं सही है। चलो आंसर आप देंगे ट्वेंटी ए, ट्वेंटी बी या ट्वेंटी सी, ऐसे कमेंट करेंगे। संतोष मैनेजर लिखिए क्या डाउट है। अंजलि राव PVR study ऐप के अंदर मिलेगा। DELED का ऑल सेमेस्टर PVR study ऐप में चलेगा। यूट्यूब पर के लिए वेट करिए दिवाली बाद पंद्रह नवंबर के बाद। जिनको जल्दी है वो ऐप में इनरोल करें। अपवर्त मीन्स होता है मल्टीपल, किसी भी संख्या का मल्टीपल यानी अपवर्त कभी भी उससे छोटा नहीं हो सकता है। अगर ये चीज आपको याद है तो आप इन तीनों ऑप्शन को एक के कुल्हाड़ी से काट सकते हो। इससे बी वाला सही है, बी वाला सही है, बी भी मत लिखो कोई। आज जो टॉपिक कवर होगा उसका नाम होगा फ्रैक्शन यानी भिन्न। पिछली क्लास में आपने घनमूल और घन पढ़ा था, सबको पता है। आज जो टॉपिक होगा वो होगा फ्रैक्शन यानी भिन्न। इसके जो पार्ट्स होंगे वो क्या-क्या होंगे? पहला परिभाषा यानी डेफिनेशन, प्रकार, प्रकारों के बारे में नहीं, ये बारे में आला कल पढ़ेंगे, ठीक है। आज पढ़ेंगे सिर्फ और सिर्फ परिभाषा और भिन्न का जोड़ना घटाना, ठीक है, ये सही रहेगा पहला स्टेप में, परिभाषा और फ्रैक्शन का एडिशन एंड सब्सट्रैक्शन।
आप लोग मुझे ये बताओ, इसके पहले पढ़ाया हूं, संख्या 93 ये अभाज्य संख्या है या भाज्य संख्या है? एक बात मैं पहले क्लियर कर दूं कि ये क्लास सिर्फ उनके लिए है जिनको ganit नहीं आती और जो ganit सीखना चाहते हैं, वास्तव में जिनको ना मतलब कुछ करना है लाइफ में, अलग कुछ करना है, क्योंकि maths एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसको पढ़ करके आप काफी कुछ कर सकते हैं। और अगर math नहीं आती तो बड़ी घोर बेइज्जती होती जिंदगी में। भले इस महंगाई में आपको लहसुन प्याज धनिया क्यों ना खरीदना हो, कुछ ना करना हो तब भी। टेक्निकल वीडियो जिनका नाम है, इनका कमेंट आ रहा है, मोहम्मद हसन, विकास यादव, संकज कुमार, सुप्रिया त्रिपाठी, सलमान खान, सूरज सिंह, दीपक, कोमल त्रिपाठी, अरविंद यादव, सूरज, वैभव, अन्य सभी बच्चों के कमेंट्स आ रहे हैं। चलो भैया, मैंने एक सवाल पूछा, उस पर बहुत से बच्चों ने जवाब दिया, बहुत से बच्चे ने जवाब देना अच्छा नहीं समझा। बहुत बढ़िया। सबसे पहले हम बात करते हैं भिन्न यानी फ्रैक्शन ये होती क्या है, क्या आप जानते हैं? हम्म, जानते हैं? परिभाषा कहीं लिखने के लिए नहीं आता है, लेकिन आपको पता होना चाहिए। साथियों, भिन्न जो होती है वो किसी संख्या या वस्तु के किसी एक निश्चित भाग को दर्शाती है। देखिए, एक फिगर बनना चाहिए आपके दिमाग में, चित्र बनना चाहिए, तभी आप कोई चीज याद कर सकते हैं। जब तक कोई चित्र आपके दिमाग में नहीं बनता है तब तक आप याद नहीं कर सकते हो। जैसे अगर आपके दिमाग में कोई बोला, आपके सामने बोला मोबाइल, तो मोबाइल का फिगर आपके सामने बन जाएगा, आपके अंतरात्मा में चलेगा मोबाइल ऐसे होता है। हम्म, इसमें आप कुछ टाइप कर सकते हो, फोन कॉल कर सकते हो, गेम खेल सकते हो, टार्च जला सकते हो, कैलकुलेटर कर सकते हो, मतलब जान जाओगे। ऐसा तब हो सकता है जब आपने कभी जिंदगी में मोबाइल देखा हो, सुना हो, है ना? नहीं देखा सुना है तो एक फिगर हम आपके दिमाग में बसाते हैं। जैसे मैं मान लेता हूं ये क्या है, मान लीजिए ये गोला में क्या होता है, अमरूद मान लो इसे, चलो कुछ भी खाने पीने की चीज मान लो जो गोली गोली होती है ऐसी। अब तुम सब बड़ा समझदार हो, जान जाओगे। हम्म, ठीक है। अब इसको हमें क्या करना है, अरे इसको भरना है यार, कलर तो इसका हो जा रहा है, एक मिनट। तो अगर इसके हमें पार्ट करने हैं, ठीक है, इसके हमें पार्ट्स करने हैं। जैसे देखिए, समझना है यहाँ पे थोड़ा सा, एक मिनट, अगर ये कलरफुल हो जाता तो थोड़ा सा अच्छा लगता, बट ये फिलअप नहीं हो रहा है।
रुकना थोड़ा सा, ये फिल, हाँ तो ये मैंने इसको भर दिया, मान लीजिए मैंने इस कलर से भर दिया। आओ चलो, आ, ये क्या है, ये जो आपको दिख रहा है बस वही है। मान लीजिए कि हमने क्या किया, इसके तीन पार्ट कर दिए। कितने पार्ट? तीन पार्ट। समझना यहाँ से कितने भाग हुए? तीन भाग। ठीक है, थोड़ा सा समझना है यहाँ पे जो मैं बताना चाहता हूं, मैं बताना चाहता हूं आपको भिन्न क्या है, व्हाट इज फ्रैक्शन, भिन्न क्या है वो सिखाना है। देखो समझना है यहाँ पे साथी मेरे, यहाँ पे इसके कितने भाग हो गए? तीन भाग। अब एक भाग को मैं सफेद कलर में कलरफुल कर दे रहा हूं, इसको मान के चलो कि मैंने पूरा क्या कर दिया, सफेद कर दिया। अब भले बीच बीच में चितकब्बर बचा है, टाइम ज्यादा लगेगा रंगने में, इसलिए मैं नहीं रंग रहा हूं। एक भाग को मैंने इस कलर में कर दिया। हाँ? अब अगर मैं आपसे पूछूं भिन्न के रूप में, मैं आपको सिखा रहा हूं कि फ्रैक्शन क्या है, तो मुझे यह बताओ कि जो व्हाइट कलर का भाग है उसको भिन्न के रूप में कैसे दिखाएंगे? ये गोला ही मान लो इसको, अमरूद और आम मत मानो। चलो हम आपको पढ़ा नहीं रहे, सिखा रहे हैं, इसमें वक्त लगेगा। ये साठ वाली रील नहीं कैसे ऐसे कर लो आ जाएगा, ऐसा नहीं सिखाता मैं, टाइम देना पड़ेगा। चलो देखो भिन्न क्या है, एक बार सीख जाओगे कभी नहीं भूलोगे, गारंटी है। ये गोला है, गोले को मैंने तीन पार्ट में बांट दिया, इनके तीन अलग अलग कलर हो गए। एक आप पिंक मान सकते हो, रेड मान सकते हो, जो भी आपको दिख रहा हो, एक व्हाइट, एक ग्रीन या बैगनी, क्या बोलोगे, आसमानी, जो भी, ठीक। तो अब अगर हम सफेद की बात करें कि सफेद भाग को आप भिन्न के रूप में कैसे दिखाओगे, ये यहां पर एक भिन्न का काम लगेगा, फ्रैक्शन का। हमने कहा सफेद भाग, सबसे पहले हम गिनेंगे इसके टोटल कितने भाग हैं, टोटल कितने हिस्सेदार हैं। ये गोला है, गोला में जो कलर का बंटवारा हुआ कितने हिस्सों में हुआ है, तीन हिस्सों में हुआ है। तो सबसे पहले नीचे हर में तीन लिखते हैं। फिर जो सफेद वाला है भैया वो कितने भाग है, मतलब वो तीन में से कितने हिस्से में है, एक हिस्से में, तो इसे कहेंगे एक बटा तीन। ठीक है, दूसरे एग्जाम्पल से समझ सकते हो। अगर ये किसी किसान का खेत है, आप कहोगे ऐसा गोला गोला कहाँ खेत होता है, मान लो मैथ वाले हैं बहुत कुछ मान लेते हैं। उनके तीन बेटे हैं, तीनों बेटों को क्या करना है, अलग अलग हिस्सा देना है। तो ये छोटका बेटवा कितना मिलेगा, एक बटा तीन। समझ गए। यहां से भिन्न की परिभाषा क्या हुई, भिन्न की परिभाषा यह हुई कि भिन्न एक ऐसी संख्या है जो किसी वस्तु या संख्या के एक निश्चित भाग को दर्शाती है। यानी हम कह सकते हैं कि इस गोले का एक बटा तीन क्या है, सफेद वाला भाग है, जिस हिसाब से हमने कलरफुल के आधार पे बांटा है, जबकि इसको हमने नापा नहीं है, वैसे देखोगे तो आधा तो यही वाला है। ठीक है, हम इसके सही माप की कोई गारंटी नहीं लेते कि हम माप के बता रहे हैं, हम आपको केवल भिन्न क्या है वो सिखा रहे हैं। तो हर जगह अलग अलग मतलब है। ठीक है।
अच्छा तो <clears throat> ये इस वाले का यहाँ पर बहुत फीका दिख रहा है मुझे, ये थोड़ा कलर गहरा दिख रहा है यहाँ पे। <clears throat> हरा वाले कलर का बताओ क्या होगा? इसका भी एक बटा तीन होगा भाई, तीन हिस्से में ये भी बटा है तो एक हिस्सा, और इसका भी एक बटा तीन होगा। फिर फिर क्या होगा? अगर ये सही बंटवारा हुआ है तो तीनों को जोड़ेंगे तो वन आना चाहिए। अगर ये बंटवारा सही हुआ है तो तीनों को जोड़ने पर एक आना चाहिए, क्योंकि जो पूरा बंटवारा हुआ वो एक ही का हुआ है ना सब। आओ दिखाते हैं। एक बटा तीन को तीन बार जरा जोड़ के देखो भाई साहब, चलो आओ। तीन जगह बांटा गया था, इनको जोड़ो, सभी का हर बराबर है तो नीचे तीन रहेगा, ऊपर के अंश में अंश सभी जुड़ जाएंगे, थ्री अपान थ्री वन यानी वन आएगा। हमने क्या किया, एक ही गोले का बंटवारा किया था ना, सही है ना, कोई दिक्कत नहीं? नहीं, ठीक है, बहुत अच्छा। आगे बढ़े, चलिए। यहां पर ये बिल्कुल मत तर्क लगाना कि ये भैया ये तो बड़ा था तो एक बटा तीन कैसे सब बराबर बराबर कैसे कर दिए, है ना। हम आपको केवल तरीका सिखा रहे हैं कि भिन्न क्या है, बाकी इसको बराबर बराबर में भी कर सकते थे, गोले को तीन पार्ट में ऐसे बराबर बराबर बांट सकते थे, वो अलग बात है, हमें यहाँ पर उससे कोई मतलब नहीं। ठीक है देव गौतम, यहाँ पर हम आपका तर्क नहीं लगा रहे हैं जो आप लगा रहे हैं, ठीक है। चलो आइए, आ, अब हम क्या करेंगे, संख्या पर थोड़ा सा आपको दर्शा के दिखाते हैं। जैसे संख्या साठ का एक बटा तीन बताइए कितना होगा? साठ का एक बटा तीन क्या होगा जानते हो? आइए, साठ गुणा एक बटा तीन, तीन से इसको डिवाइड करेंगे आएगा बीस, यानी फाइनल कितना आया ट्वेंटी। साठ का वन अपान थ्री क्या आया ट्वेंटी, यानी अगर साठ रुपए को तीन लोगों में बंटवारा करना है तो ट्वेंटी ट्वेंटी रुपए आएगा। यहां पर यह भिन्न क्या दिखा रही है? यहां पर यह भिन्न किसी संख्या के किसी एक निश्चित भाग को दर्शा रही है, समझ में आया? यानी भिन्न एक ऐसी संख्या है जो किसी संख्या या किसी वस्तु के किसी एक निश्चित भाग को प्रदर्शित करती है या दिखाती है, जहां तक मुझे पता है यही होता है, है ना। तो अगर हम इसको ना करते इतनी कहानी तब भी समझने वाले समझ सकते थे कि साठ का एक बटा तीन बीस होगा, है ना। जैसे अगर मैं बोलूं एक दूसरा, समझना, अगर मैंने बोला कि संख्या सौ का एक बटा चार, अब बताओ किसको किसको दिख गया क्या होगा? किसको किसको दिखा कि क्या होगा ये? बहुत से बच्चे अभी दिवाली मना रहे हैं और ये लोग जो है वो नहीं कर रहे हैं, क्या बोलते हैं, क्लास में नहीं आए हैं, उनको पता भी नहीं है बहुत से बच्चों को कि आज क्लास चलेगी, है ना। कोई बात नहीं है, रिवीजन कर लेंगे, ये वीडियो यूट्यूब पर हम छोड़ देंगे, बाद में देख लीजिएगा आप लोग। वैसे रेगुलर में तो ये वीडियो यूट्यूब पे आता नहीं है। रूबी यादव समझ में आ रहा है? सौरभ, कमलेश प्रजापति, फौजी, सबको आ रहा है? रिंकी, रिया, नेहा तिवारी, सभी को समझ में आ रहा है? चलो भैया सभी को दिख गया होगा। क्या होगा? सौ का एक बटा चार मतलब ऐसे होता है, इसको डिवाइड करोगे ट्वेंटी फाइव आएगा, फाइनल में पच्चीस। कितना? पच्चीस। हम्म ओके, बढ़िया। जितने भी कैंडिडेट जुड़े हैं सेशन को लाइक जरूर करें, आपकी जिम्मेदारी है, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, और इसे ध्यान में रखें। ये जो यहाँ पे दिख रहा है बहुत गौर से देखें इसको। यूट्यूब पर बिल्कुल फ्री पढ़ाएंगे वो क्लास जिसको बच्चे पाँच पाँच सौ हजार हजार रुपए जमा करके ज्वाइन करते हैं। बशर्ते सिर्फ लाइव देख पाएंगे, लाइव के बाद वीडियो नहीं मिलेगा। बस इतनी कंडीशन है, आप बिना फीस के फ्री पढ़ सकते हो। ये बताइए कि सभी कल की क्लास में आए थे, मतलब पिछली क्लास में कितने बच्चे पिछली क्लास देखे थे? लाइव नंबर बारह। अगर आपने देखा था तो आप फटाफट कमेंट में वाई लिखेंगे, और नहीं देखा था तो यन लिखेंगे ईमानदारी के साथ। क्या इसके पीछे की क्लास देखे थे? नहीं देखे थे तो उस क्लास का इससे कोई संबंध नहीं है फिलहाल के लिए, लेकिन कमेंट जरूर करेंगे अपनी उपस्थिति के लिए। चल भैया, भिन्न का जोड़ अब करना सीखेंगे, आ, क्योंकि हम आपको वो मेन पॉइंट सिखा चुके हैं जो परिभाषा वाली बात थी, ठीक है। आ, बहुत अच्छा, वो वीडियो यूट्यूब पे पड़ा है, जाके देख लीजिएगा, ठीक है। नहीं देखा था देख लेना जरूर से जरूर। भैया हो, हम ये क्लास उनके लिए चलाते हैं जिनको ganit नहीं आती है और वो सीखना भी चाहते हैं, दोनों कंडीशन है। ना आना अलग बात है, तुम सीखना ना चाहते हो अलग बात है। तो जो बिल्कुल दिल से सीखना चाहते हैं, जिनको वास्तव में तकलीफ है इससे, उनके लिए होती है, और वो क्लास को पूरा देखते हैं, छोड़ के नहीं जाते हैं।
जब हर बराबर हो। आ, साथियों यहाँ पर थोड़ा सा नजर दौड़ाना, जैसे मैंने लिखा सेवन अपान थ्री, तो जो संख्या ऊपर होती है प्यारे इसको बोलते हैं अंश, निचवा वाली को बोलते हैं हर, खेत जोतने वाला हर नहीं, math वाला। न्यूमरेटर बोलते हैं इसको, डेनोमिनेटर बोलते हैं। स्पेलिंग सही है ना, सर्च कर लेना गूगल गूगल में देख लेना, स्पेलिंग गड़बड़ होगी तो। हाँ ठीक है, चलो फटाफट। और मुझे ये बताओ, सभी को समझ में आ रहा है ना? हम्म, पक्का ये आया? सूरज प्रजापति इमोजी भेजोगे तो ब्लॉक हो जाओगे। हम्म, घड़ियाल वाला मुंह बनाने से यहाँ कुछ नहीं होगा ना, दोबारा तुम्हारा नाम बोलूंगा। नंबर नीचे दिया गया उस पर संपर्क करिए, आपकी समस्या का समाधान किया जाएगा। अब कहो कि हम पढ़ाना छोड़ के तुम्हारे जप जपा जप जाप करें तो भाई जपा जप जाप नहीं होने वाला यहाँ पे। चलो पढ़ाई पे ध्यान दो। हम्म, चलो आगे बढ़े, समझ गए? तो ये अंश और हर समझ गए ना? जब हर बराबर हो तो कैसे जोड़ते हैं जरा देखना। जैसे थ्री अपान सेवन प्लस ये फाइव अपान सेवन, इनको क्या करना है, हमें जोड़ना है। बहुत ही प्यार से देखना है, बहुत आराम से इनको जोड़ लेंगे। कैसे देखो, जब हर हर बराबर हैं तो हर को एक बड़ी लाइन खींच के ऐसे लिख देते हैं। अंश में देखिए थ्री है फिर फाइव है, तो थ्री लिख देंगे, बीच में प्लस का साइन था, प्लस एंड फाइव, बस इतना करना है। हम्म, बढ़िया। इनको थोड़ा सा हम छोटा कर लेते हैं क्योंकि हमें दिखाना एक ही लाइन में है, तो हम फाइव और थ्री ऐड करेंगे, एट हो जाएगा सेवन। अभी इनको ऐसे छोड़ देंगे, ये चाहे उचित भिन्न में आ रहे हैं अनुचित भिन्न में है, जैसे हैं जो है इनको ऐसे छोड़ देंगे। अभी इसके आगे हम चर्चा नहीं कर रहे हैं, ठीक है? आया समझ में? किसी को कोई दिक्कत नहीं ना? चलिए ठीक है, बढ़िया है, गुड, वेरी गुड। चल भैया अगला, आ, इसको फर्स्ट क्वेश्चन मानते हैं, इसको सेकंड क्वेश्चन। पांच बटा नौ धन एक बटा नौ। अभी हम जो भी इनका आंसर आएगा उनको बिल्कुल आगे हल नहीं करेंगे, उसे छोड़ दे रहे हैं। वो भले आगे हल हो सकते हैं बट नहीं, क्योंकि अभी हम आपको एक स्टेप सिखा रहे हैं। हमारी कोशिश है जिनको ganit में कुछ भी नहीं आता, बिल्कुल शून्य बटा सन्नाटा है, और जिनको ही नंबर देने के लिए जीरो का आविष्कार हुआ है, हम उनको ही सिखा रहे हैं, मतलब उन्हीं के लिए है। आओ देखो, हम कभी ये नहीं कहेंगे कि तुम्हें ये नहीं आता, तुम्हारा कुछ नहीं हो सकता, अब तो तुम धरती पर सिर्फ जनसंख्या के लिए ही, मतलब जनसंख्या गिनती में ही काम आओगे, बाकी कोई काम का नहीं हो, ऐसी बात नहीं है।
बहुत से लोग बोलते हैं ना, आप देखते हो जो पढ़ाते हैं। चलो, हर जो था उसको मैंने नीचे लिख दिया। अब अंश में पहला ले लिया फ्रैक्शन का, फिर प्लस का बीच में साइन दूसरे का। पांच में एक जुड़ेगा छह और ये नौ, बस ये हो गया आंसर। ये आगे अभी हल हो सकता है बट इसको इस पर कुछ नहीं करेंगे, ठीक है। तो उम्मीद है कि आप सीख गए। जब हर बराबर हो तो उनको कैसे जोड़ते हैं ये आप सीख गए। अब मुझे ये बताओ, थोड़ा बड़ा सा कर लो भाई, इसको हल करके आप मुझे कमेंट में बताओ कितना आएगा। अमन केसरवानी, गरिमा सिंह, कोमल त्रिपाठी, अजय सिंह, सुजल प्रजापति, अर्चना यादव, सोनम दुबे, महबूबी बेगम, जितने भी कैंडिडेट जुड़े हैं सेशन को लाइक शेयर जरूर करें। आपकी जिम्मेदारी है, पूरी फुल रिस्पॉन्सिबिलिटी है आपको, ठीक है, समझ रहे हो ना। और क्लास को छोड़ के नहीं जाना है, ये भी आपकी जिम्मेदारी है। बहुत अच्छा, आगे अब नेक्स्ट लेवल में चलते हैं। बी नंबर, जब हाँ आ, जब हर असमान हो पहले बता दूं या तीन पद वाला? तीन पद या पांच पद सब ऐसे होता है। चलो ठीक है, छोड़ो, जाने दो। जब हर असमान हो, हर को इंग्लिश में बोलते हैं डेनोमिनेटर, जैसे three upon five plus one upon four, समझना। इसको हल करने का दो तरीका है, एक एलसीएम मेथड होता है, एक होता है cross multiple method. LCM method सभी में यूज किया जा सकता है, क्रॉस मल्टीपल वाला अगर दो ही पद हैं तो ज्यादा बेहतर होता है, अगर तीन चार पद हैं तो गड़बड़ हो जाती है। आओ आओ बच्चों, तुम्हें दिखाएं जाके हिंदुस्तान की, इतना मोटा भी ना दिखाएं, पता रखा है कहीं के दिखा भाई। चलो पहले क्रॉस मल्टीपल मेथड से हम सिखाएंगे, फिर एलसीएम वाला। एलसीएम मैं ऑलरेडी सिखा चुका हूं आप लोग को। भैया तिरछा गुणा ऐसे करेंगे बाबू, ऐसे, ओके। इनका एम ए करबा, और जब एका दोनों कहीं के अघाई जाए ना तो एम कह लिया, बस होएगा। तीन स्टेप करना है। तो पहला स्टेप चार का तीन में बारह प्लस पांच का एक में करोगे तो पांच, और फिर पांच का चार में करोगे तो बीस। देखो भैया, अपना अवधी भाषा नहीं छोड़ना चाहिए, कहते हैं ना अपना देश अपना भेष और अपनी बोली, ये नहीं छोड़ना चाहिए। चलो आओ देखो आगे, तो इसीलिए बीच बीच में अवधी बोल देते हैं जिससे तुम्हें समझ में आता रहे कि हाँ हम हैं। हम्म तो चार तीन बारह, पांच एकम पांच और पांच चौक बीस, तो ट्वेल्व में फाइव एड करेंगे कितना होगा सेवनटीन, बारह पांच सत्रह, नीचे बीस। किसी को कोई दिक्कत परेशानी नहीं ना?
चलिए फटाफट इसको लिख लीजिए। ये पहला था, सेकेंड वाले में आओ। जितना भी कैंडिडेट जुड़ा है ना भैया सब बिल्कुल एकदम दिल लगाए के देखा, जितना दिल उसे लगाए रहे जो भाग गए उतना दिल यहाँ लगा लिया, एक बार देखा जिंदगी तरजे। चलो एका कितना जने कह लेबा कितना जने ना कह पाऊ भाई बताओ, ईमानदारी से बताया, झूठ ना बोला बिल्कुल भी। सब एक समझ में आवता है ना एकदम मस्त, हम्म एकदम पूरा आवता है ना, कोनो कमी ना है ना, थोड़ा बहुत कोनो कोर कसर नहीं ना। चला फिर आइए देखिए, सबसे पहले क्रॉस मल्टीपल करेंगे, फाइव का मल्टीपल इसमें करेंगे थ्री में, ठीक है, ये पहला स्टेप है। दूसरा स्टेप में क्या करेंगे भैया, दूसरा स्टेप में इस सेवन का छह में करेंगे, ये एक कलर का है को चल रहा है दादा, ये सेवन का छह में करेंगे, ठीक है, हम्म और लास्ट वाले में क्या करेंगे, लास्ट वाले में निचवा का निचवा में करेंगे, बस खत्म। देखो पांच का तीन में पंद्रह, सात का छह में सात छंग बयालीस और सात पचे पैंतीस। फटाफट ऐड कर लीजिए, जोड़ना सभी को आता है। देखो बयालीस में पंद्रह जोड़ना है, ईमानदारी के साथ जोड़ो, हमें मान लो कुछ नहीं आता है। बयालीस में पंद्रह जोड़ना है, हम ये मान लें कि चालीस में पंद्रह जोड़ना है, मान लो मैथ वाले हो माना करो, ब्याह ना है तब वो मान लिया करो हम शादीशुदा ही, ठीक, सुकून आए ठंडी टाइम है। चलो देखो सुनो, अब मतलब समझो, अगर बयालीस में पंद्रह जोड़ना है, आप ये मान लो कि चालीस में पंद्रह जोड़ना है, ठीक, तो चालीस में पंद्रह जोड़ना है, चालीस में दस जोड़ोगे पचास और पांच जोड़ोगे पचपन, मतलब चालीस में पंद्रह जोड़ा पचपन हुआ, और चूंकि चालीस नहीं था वो बयालीस था, दो और जोड़ लो सत्तावन, तो ऐसे करोगे तो इसको दिमाग नहीं लगाना पड़ेगा, ये होगा सत्तावन बटा पैंतीस, बस हो गया आंसर। कुसुम सोनकर समझ में आया, अंजलि राव, अनूप कुशवाहा, अजय सिंह, दीपक कुमार, भावना पाल, अनीसा। और दूसरा जो लोग नहीं समझ पाए होंगे का बोल दिया बकर बकर, तो वो लोग ऐसे कर लिया करो भैया, ये पंद्रह में जोड़े का है का बयालीस, ऐसे लिखा ना यार, पाँच दो सात, चार एक पाँच, सत्तावन तब वो आए, बात तो वही। हम्म तो ये था आपका क्रॉस मल्टीपल मेथड। हम्म अच्छा तो तू सब ही कर सीख गवा बाटा ना भैया, तो एक ठीक बता दा फिर लगे हाथ। चलो चलो बताओ, तेरह बटा पाँच प्लस सात बटा ग्यारह, इसको कितने लोग बता लेंगे ईमानदारी के साथ बताओ। चलो सब लोग बता ले ना पक्का? मंजू समझ में आ रहा है? प्रिया जी कह रही कि आपने कहा था आज क्लास नहीं होगी। अरे हमने कल कहा था कि नहीं होगी, ये थोड़े कहा था कि कहियो नहीं होगी। कब कहा था कि नहीं होगी आज? कल कहा था, कल कल कल। चलो आओ आगे बढ़े। तो इनको क्या करेंगे, सबसे पहला स्टेप में क्रॉस मल्टीपल करेंगे। भाई मेरे क्रॉस मल्टीपल यहां से यहां तक ले जाओगे, पहला स्टेप। ए रुकना यार, सब डिसमिस कर दे रहा है इसी में। दूसर का क्या करेंगे, इनका एम ए करेंगे, ये सेकेंड वाला स्टेप। और तीसर का वाले में क्या करबा भैया, इनका एम ए कर लिया, तीसरा स्टेप लाल वाला, बस खत्म। तो पहला स्टेप में कर लो ग्यारह का तेरह में, ग्यारह का तेरह में गुणा करना सीख लो, पहले से सिखाया हूं आपको बचपन से ही, जवानी बुढ़ापी आ गई फिर भी नहीं सीखेगा। देखो ग्यारह तिहाई तैंतीस का तीन हासिल आवा कितना तीन, ग्यारह कम ग्यारह, ग्यारह तीन, अरे बारह तेरह चौदह, वन फोर थ्री। देखो वन फोर थ्री का मतलब बहुत से लोग समझ गए होंगे बचपन में। कितने लोग समझ गए वन फोर थ्री? अब अगर तुम वन फोर थ्री नहीं समझे तो समझ लो कि तुम जनसंख्या गिनती के ही काम आओगे और कुछ नहीं। चलो देखो आगे, ऐसी बात नहीं है, जो लोग समझ गए वो बर्बाद हो गए। देखो पांच सते पैंतीस और ग्यारह का पांच में पचपन। कहते हैं ना जिंदगी में कुछ चीज ना समझो तभी अच्छा होता है, कुछ चीजों से अनजान होना जरूरी होता है। जोड़ लेंगे कितना आएगा, कितना आएगा फटाफट ईमानदारी के साथ बताओ मेरे यार, कितना आएगा जोड़ के। चलो देखो आइए जोड़ के बताते हैं। देखो पहले इसको टेक्निकली दिमाग से जोड़ते हैं बिना कॉपी कलम के। कैसे? ये चालीस तीन तिरालीस है, ये पैंतीस है। हम मान लेते हैं कि ये एक सौ चालीस है, ये पैंतीस है, और एक सौ को मारो हटाओ भगाओ, केवल चालीस मान लो इसको तुम। तो चालीस में जब पैंतीस जोड़ोगे तो चालीस तीस सत्तर पांच पचहत्तर, चालीस में पैंतीस जोड़ोगे पचहत्तर, यानी एक सौ पचहत्तर, क्योंकि सौ पहले था और तीन और है तो एक सौ अठहत्तर। तो बिना कोनो दिमाग लगाए एक सौ अठहत्तर बटा पचपन आए। हाँ? और दिमाग लगाओ तो यहाँ लायक लिखा इसे है, यहाँ बड़का वन फोर थ्री। बे तुम लाले लाल काहे को लिख रहा है बार बार, चल हट।
एफ ए पाँच तीन आठ, ये आया ना? अरे बीच में सेवन लिखा है, लकवा मार गया, उसको थोड़ा टेढ़ा हो गया ठंडी में। सब एक समझ में आवा ना पक्का? हम्म, एकदम ईमानदारी से बताया, झूठ ना बोला ना आए दोबारा बताओ, तिबारा बताओ, चार बार बताओ, उल्लू समझ रखे का पच्चीस बार बताऊं है? अरे बोले बोल दी थी इसे मोटिवेट करने के लिए, बाकी बताई ना उतना बात। हाँ वीडियो बार बार देख सकते हो अगर नहीं समझ में आया। एक चीज और बता दें, इसी में लगे हाथ सभी को समझ में आ गया तो बढ़िया है, ठीक है, अच्छी बात है। एक छोटा सा मैं बीच में सवाल भी पूछूंगा, फिर इस टॉपिक पे चलूंगा, क्योंकि थोड़ा सा आपका दिमाग बदलाव चाहता है ना, थोड़ा स्वाद बदलता रहे बीच बीच में। तो मुझे ये बताओ, सबसे छोटी अभाज्य संख्या क्या है? सभी बताओ, फट फे फट फे फट फे। सबसे छोटी अभाज्य संख्या, smallest prime number. Anisha, Ruby, Arvind, Sonam, Shlok Yadav, Kusum, Komal, Sujata, Sujal. तो सबसे छोटी अभाज्य संख्या ऐसी संख्या जिसका फैक्टर सिर्फ और सिर्फ वो संख्या खुद हो और वन हो, बाकी और कोई दूर दूर तक ना हो, वो अभाज्य संख्या होती है। कुछ लोग वन को कहेंगे भैया वन बिरादरी से बाहर है, याद रखना ना तो ये भाज्य है ना अभाज्य है। संख्या जो वन है वो ना भाज्य है ना अभाज्य है, वो कुछ भी नहीं है, ना काहू से दोस्ती ना काहू से बैर। संख्या दो से स्टार्ट होती कहानी, और सबसे छोटी जो अभाज्य संख्या होती है वो दो होती है। क्या होती है? दो होती है। दो की एक और खासियत होती है, जैसे लंका में रावण की नगरी में महाराज विभीषण जी थे जो श्री राम प्रभु जी के साथ थे, राक्षसों के बीच में होते हुए भी, वैसे ये है। काहे को ये सम संख्या होते हुए भी अभाज्य है, बाकी ऐसी कोई संख्या है नहीं। ये यूनिक एक ऐसा नंबर है जहां तक मुझे पता है कि संख्या दो एक ऐसी संख्या जो सम भी है लेकिन अभाज्य है, समझ रहे हो ना। बाकी सभी संख्याएं क्या होती हैं? सम होती हैं तो भाज्य जरूर होती हैं। जैसे आज के टाइम में कोई नेता, मंत्री, विधायक है या अच्छे डिपार्टमेंट में है और वो घूसखोर ना हो, लतखोर ना हो, चोर ना हो, कोई एक हो ऐसा, समझ रहे हो, कैटेगरी में ऐसा आने के बाद लोग ऐसा प्राय हो जाते हैं। चलो आगे, चलो आगे देखो, तीन बटा पांच, अब तो सब ही कर लोगे यार, अब क्या लिखे फालतू कि नहीं। नौ बटा इक्कीस, इनको जोड़ के बताओ कितना आएगा, फिर हम थोड़ा और आगे बढ़ते हैं। हमारी कोशिश है कि जिनको ganit नहीं आती सबको सिखाएं, बस एक ही उद्देश्य है।
कर लेंगे ना सभी? ठीक है, तो अभी तक हमने सीखा प्यारे साथियों कि दो पदों की जो भिन्न है उनको दो तरीके से कैसे हल करेंगे, यानी क्रॉस मल्टीपल। एलसीएम एचसीएफ अभी हमने आपको नहीं बताया उस मेथड से, अब वो मेथड भी यूज करेंगे। आओ चलो देखते हैं। हम इसी भिन्न को पकड़ेंगे जो यहां हल किए थे एलसीएम मेथड से। चलो अब एलसीएम मेथड से देखेंगे। आ, यहां पर लिख लो चाहे अच्छा लगेगा। अगले पेज पे लिखें क्या, तेरह पांच सात ग्यारह, यहीं हल कर लेंगे यार। लिखो एलसीएम विधि से। ऊपर जा रहा है का ही नहीं, ऊपर ना जा, अभी समय नहीं हुआ। देखो भैया समझो तो भाई, तेरह बटा पाँच सात बटा ग्यारह। एलसीएम मेथड में भिन्नों के हरों का एलसीएम निकालेंगे, यानी पांच और ग्यारह का एलसीएम निकालेंगे। तो पांच और ग्यारह का एलसीएम क्या होगा प्यारे, पचपन होगा। एलसीएम करना आपको आना चाहिए, मैं ऑलरेडी सिखा चुका हूं, ठीक है। ये पहला स्टेप हो गया। उसके बाद क्या करोगे, जो एलसीएम आया उसी में, यानी पचपन में पहली भिन्न का जो हर है, यानी फर्स्ट भिन्न ये है, इसका हर पांच, इससे भाग करोगे। भाग करके देख लो, सभी को भाग करना आता है, इतना समझदार तुम बचपन से ही पैदा हुए थे। हम्म, भागफल आया ग्यारह और हमें सिर्फ इतने से मतलब है। इसको पकड़ेंगे ग्यारह को और इसके अंश में करेंगे गुणा। ध्यान से देखना, पहले एलसीएम करेंगे, फिर पहली भिन्न के हर से एलसीएम में भाग करेंगे, फिर जो भागफल आएगा उसमें पहली भिन्न के अंश का गुणा करेंगे, यानी ग्यारह का तेरह में गुणा करेंगे, ठीक है। तो तेरह कम तेरह का तीन, हाफिल एक, तेरह कम तेरह एक चौदह, वन फोर थ्री, ठीक। ये हो गया पहला स्टेप, इसमें खत्म। एक और दूसरा पहलू इसमें है कि जो एलसीएम आया इसके साथ जो सेवा पहली भिन्न के साथ की गई वही दूसरे के साथ भी करेंगे, यानी ग्यारह से अब इसको भाग करेंगे, ठीक है। तो जो भागफल आया यानी पांच, उसका गुणा पहली भिन्न नहीं दूसरी भिन्न के अंश में करेंगे, यानी पांच का सात में मतलब पैंतीस, ठीक है ना भैया। तो फिर क्या करोगे आप, इनको जोड़ दोगे, पांच तीन आठ और एक सौ अठहत्तर बटा पचपन।
ठीक है, हो गया, कोई दिक्कत ना किसी को? छाप लो फटाफट। किसी को कोई दिक्कत तो मुझे बताओ जल्दी ईमानदारी के साथ। अच्छा एक बार आप बताओ प्यार से, एक बात बताओ तुम, कौन सा? नहीं नहीं, वो यादों में मरने वाली बात मैं नहीं पूछूंगा, वो तो जिसको पूछना वही पूछेगा। बस तुम एक बात बताओ कि तुम्हें आ, ये बी वाला तरीका था ज्यादा अच्छा लगा या फिर ये ए वाला तरीका अच्छा लगा? ईमानदारी के साथ, ये क्रॉस मल्टीपल मेथड था, ये एलसीएम वाला था। ए या बी दोनों में से कौन सा अच्छा लगा? इसमें थोड़ा गंदा कर दिया गया, अलग बात है, बाकी सही है। कमेंट में आप लोग ए या बी जरूर लिखेंगे। फलाने लोग का 108 कहाँ से आवा हो? हाँ? अजय सिंह, अर्चना, सौरभ यादव ने सबसे पहले बताया, बहुत अच्छा सौरभ। बीबी नुजहत बानू, हम्म, आवत बा ना, मतलब समझ में आवत बा ना सबई के? हम्म, भूपेश चतुर्वेदी कह रहे हैं ए वाला, यानी क्रॉस मल्टीपल है भैया। देखो ना, जो चीज जिंदगी में अच्छा लगा था ना वो अच्छा होत ना है। देखा देखा वही बात है ना, लड़कमन वह अच्छा चाहत है। आजकल देखो उन आशिकों का जिनको दर्द सुबह उस वाली क्लास में आता है, कमेंट वाले में, उनको पढ़ने में नहीं मजा आता, किताब खोलते हैं तो नींद आती है, और फोन कान में लगा लेंगे तो पूरा रात भर हूँ हूँ करेंगे, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, उसमें नींद नहीं आएगी क्योंकि वो अच्छा लगता है, लेकिन वो अच्छा होता नहीं है, उसका परिणाम बड़ा खतरनाक होता है, समझ रहे हो? उसमें जो बीमारी होती है ना उसका कहीं इलाज नहीं होता है। तो हम इसको इतना बड़ा कहानी से काहे जोड़ दिए, इसलिए कि सबको ये वाला अच्छा लग रहा है, ये वाला हर जगह काम नहीं करता है, लॉन्ग टाइम के लिए सही नहीं है, ये वाला है। देखो कैसे, अब समझो यहाँ पे, समझो यहाँ पे कैसे, समझो समझो। आ, ये तरीका आप छोटे फ्रैक्शन में लगा सकते हो अगर दो ही पद में है। यहाँ पे देखो आगे, लॉन्ग टाइम के लिए ये वाला तरीका सही नहीं है। कैसे? जैसे अगर मैंने दे दिया ऐसे fraction one upon three plus five upon seven plus आठ अपान चार, चार नहीं मान लो इसको छः। अब बताओ ये में क्रॉस मल्टीपल वाले में उलझ जाओगे, ये में इसका इधर करोगे, इधर करोगे, फिर इधर, फिर इधर, इधर, फिर ये थोड़ा सा अटपटा हो जाएगा। जिनको लग रहा है महीना आसान है ना, चलो आप बताओ अब उलझ जाएगा कि नहीं? हम्म, लेकिन एलसीएम वाले मेथड से इसको आसानी से कर सकते हो। आया समझ में? हम्म, सभी क्या बात है ना। गरिमा सिंह कह रही पूरा हिंदी बोलिए, तो भैया कहाँ हम यहाँ अंग्रेजी बोलत है, हिंदी है तो बोलत है ना। हाँ, और इंडिया में रह के अगर तुम एक को लोग का अवधी ना आवे तो फिर सही नहीं है, अवधी आवे चाहिए सबका। आइए अब बात करते हैं, हम अपने स्टेप बाय स्टेप में ही चलेंगे फिलहाल, छोड़िए। एलसीएम मेथड में कुछ और भी क्वेश्चन करवाएंगे क्योंकि हमारी कोशिश है सबको आना चाहिए, और बहुत छोटे छोटे क्वेश्चन ही हम लेके चलेंगे, हाई फाई यहाँ पे नहीं। नौ बटा पाँच, सात बटा तीन, इनको क्या करेंगे, एलसीएम मेथड से हल करेंगे। कितने लोग कर लेंगे? हम्म, कितने लोग कर लोगे भैया? हाँ चलो, पांच और तीन का सबसे पहले एलसीएम करेंगे। देखो यहाँ पे लिख देता हूं, पहला स्टेप एलसीएम, तो पांच तीन का एलसीएम होगा पंद्रह। एलसीएम करना सिखा चुका हूं पिछली क्लासों में। हम्म, दूसरे स्टेप में पहली भिन्न के हर से एलसीएम में भाग तथा भागफल से पहली भिन्न के अंश में गुणा। यही प्रक्रिया आप दूसरी भिन्न के साथ भी करोगे, ऐसा ही व्यवहार। बस एलसीएम हो गया। पहली भिन्न के हर से एलसीएम में भाग, पहली भिन्न के हर भैया है पांच, एलसीएम पंद्रह, तो पांच से भाग करवा सब कितना आए, तीन आए ना। फिर क्या कहता है, भागफल से पहली भिन्न के अंश में गुणा, यानी भागफल यानी तीन से पहली भिन्न के अंश यानी नौ में गुणा, तो नौ त्रिक सत्ताईस। ठीक, अब क्या करेंगे, जो एलसीएम आया है उसी में दूसर की भिन्न के हर से भाग, तीन से फिर से भाग करोगे कितना, पंद्रह में कर लो भैया, तीन से पंद्रह में भाग करोगे पांच आएगा, और पांच का सात में गुणा पैंतीस, भाग करके देखो। वही प्रक्रिया दूसरे भिन्न के साथ भी किया।
जोड़ लेंगे, सात पाँच बारह का दो हासिल आया एक और तीन दो पाँच एक छः, ये हो गया बस खत्म। किसी को कोई दिक्कत नहीं ना? हम्म, सभी के समझ में आएगा ना एकदम बढ़िया। जिनको कोई प्रकार की इंक्वायरी करनी है, कुछ कहना है, नीचे स्क्रीन पर मोबाइल नंबर दिखाए जा रहे हैं, उस पर संपर्क करिए, ईमानदारी के साथ खूब बुझाइए, ठीक है। जितना पूछना उतना पूछिए। ये हो गया एलसीएम मेथड, उम्मीद है कि सभी को समझ में आया। अब देखिए यार, देखो भाई, क्लास का जो टाइम है ना वो तो मुझे लगता है ओवर हो गया, क्योंकि 40-45 मिनट से ज़्यादा की क्लास आप लोग बाद में देखते नहीं हो, लेकिन संख्या अभी बन रही है तो मैं चला दूं और बड़ी क्लास। क्या क्या कहना है आप सभी का? हम्म, और DELED वालों से ना मेरा दिल टूट गया, एकदम सही बता रहा हूँ, मतलब ब्रेकअप हो गया एक प्रकार से, क्योंकि ये लोग क्लास को ना तो शेयर करें ना लाइक करें, संख्या बनती नहीं है, इसलिए मैं DELED वालों को चलाना नहीं चाहता हूँ, पता नहीं काहे को। यूट्यूब पर स्पेशली ऐप में चलती है, एप्लीकेशन में तो इनकी क्लास बड़े धमाधम चल रही है। जब दो या दो से अधिक भिन्न हो, जब दो या दो से अधिक भिन्न हो, देखिए इसमें देखिए मैं कलर चेंज करता हूं तो फिर वैसी कलर चलता है गधा। देखो जब दो या दो से अधिक भिन्न हो, जैसे तीन बटा सात, एक बटा पाँच, धन आठ बटा हम्म, का लिखती भैया नौ, नौ बड़ा हो जाए, दो लिखो अच्छा लगेगा। चलो अब बताओ इनमें इनको कैसे हल करेंगे। दोनों तरीका मैं बताऊंगा, बहुत ही प्यार से देखना, एकदम आराम से देखना अच्छे से, ठीक है। DELED की क्लास PVR Study ऐप के अंदर चल रही है, यूट्यूब पर अभी हम थोड़ा बंद किए हैं, हमारी कोशिश है यूट्यूब पर लाएंगे, लेकिन आप लोग लाइक शेयर नहीं करते, संख्या नहीं जुड़ती, इसलिए नहीं ला रहे हैं। जो DELED वाले कैंडिडेट क्लास चाहते हैं वो इन नंबरों पर संपर्क करें, स्क्रीनशॉट ले लें। कोई भी सेमेस्टर के आप हैं, अगर DELED के स्टूडेंट हैं तो इन नंबरों को संपर्क करने के लिए रख लीजिए। जल्दी करें, बहुत टाइम नहीं, हटा रहा हूं।
आइए अब इनको हल करने का वही एक तरीका है, एलसीएम मेथड। सबसे पहले साथियों करते हैं इनके हरों का एलसीएम, यानी सात, पांच और दो का एलसीएम। तो इनका एलसीएम हो जाएगा सत्तर। सही बोल रहा हूं कि नहीं भाई साहब? दो, पांच व सात का एलसीएम होगा सत्तर। सही बोल रहा हूं? कैसे? इनका आपस में कोई कॉमन फैक्टर नहीं है। अगर ऐसी संख्याएं हैं जिनका आपस में कोई कॉमन फैक्टर ना हो, यानी उभयनिष्ठ गुणनखंड ना हो, तो उनका गुणनफल ही उनका एलसीएम होता है। ठीक है, कुछ करने की जरूरत नहीं है। हम्म, एलसीएम ले लिया, पहला स्टेप खत्म। चाहे तीन संख्या होती चाहे तीस ही होती, कोई फर्क नहीं पड़ता, ऐसे करते हैं। दूसरा स्टेप में जो एलसीएम आया है उसमें पहली भिन्न के हरफे भाग करो, तो भैया सात से भाग करोगे सत्तर में तो आएगा दस। इतना तो का इनके चाहिए ना, अब इतना बड़ा हो गया। सात से भाग करेंगे सत्तर में आएगा दस, और दस का तीन में गुणा करेंगे हो जाएगा तीस। इतने में भी नहीं समझ में आया तो बताना, हम भाग करना भी सिखाए हैं। हम ये भी सिखाए हैं कि नौ में दुई का भाग कैसे करोगे, पहाड़ा कैसे पढ़ते हैं। पहाड़ा नहीं आवत तो पहाड़ा के ट्रिक भी सिखाए हैं, सब सिखाए हैं। अगर यहाँ नहीं समझ में आ रहा नंबर पे संपर्क करिए, सब बताएंगे। ठीक है, चलो इतना देखो, बुझाओ, फिर बताओ हमें। चलो
तो पहाड़ा के ट्रिक भी सिखाए, सब सिखाए।
क्यों, कोनो दिक्कत, कोनो परेशानी नहीं ना? हम्म, बढ़िया है, आओ चलो। तो सत्तर में सात का भाग किया दस आया, दस का तीन में गुणा किया तीस आया। अब दूसरे भिन्न में आ जाओ, एलसीएम यानी सत्तर में पांच का भाग करिए, सत्तर में पांच का भाग करिए, सभी को पता है चौदह पंचे सत्तर होता है, फोर्टीन फाइव चा सेवेंटी ना, चौदह आएगा। करके देख लो, चौदह का एक में गुणा करोगे तो चौदह ही रहेगा। अगले तीसरे भिन्न में आ जाओ, एलसीएम में भाग करेंगे तीसरे भिन्न के हरफे, यानी दो का भाग सत्तर में करेंगे पैंतीस आएगा, और पैंतीस का आठ में गुणा करना है, थोड़ा दरबर पड़ रहा है, लो कर लो इसे, कितना जाएगा? आठ से काहे कर रहे हैं भाई साहब, आठ इसका अंश है, और पैंतीस कहाँ से आया था? एलसीएम में भाग करने पर, दो से भाग करने के सत्तर में तो पैंतीस आएगा, तो आठ पंचे चालीस, हाँ फिर आया चार, आठ त्रिक चौबीस, चार अट्ठाईस, दो सौ अस्सी।
सबको जोड़ लो भैया, सबको जोड़ लो। ये हो जाएगा चालीस, चार चौवालीस। दो सौ अस्सी में जब चौवालीस जोड़ोगे ना, देखो भाई अस्सी में चौवालीस जोड़ लो यार, अस्सी में बीस जोड़ लो सौ हो जाएगा, और वो चौवालीस था तो चौबीस बचा है कि नहीं? हम्म चौबीस बचा है ना। चलो भाई साहब चौवालीस जोड़ना है तो ये हो जाएगा पहला नंबर, तो इसको तीन सौ कर दो और चौबीस, सही है का? एक बार मैं लिख देता हूँ फिर देखा जाएगा जो होगा। जोड़ो ऐसे, चार तीन एक चार, तीन सौ चौबीस सही तो है। ये था तरीका, ठीक है। किसी को कोई डाउट कोई दिक्कत तो मुझे बता दो, नहीं ना?